हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और Prime Time 2.0 में। हम लोग Reasoning करने वाले हैं आज, और आज हमारा टॉपिक है सिलॉक्स। किसी भी एग्जाम के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप SSC दे रहे हो, चाहे आप बैंक्स दे रहे हो, अभी रेलवे का एग्जाम आने वाला है एएलपी का, ठीक है, यूपी पुलिस कांस्टेबल आने वाला है, बिहार SSC आने वाला है, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो तो उसमें ना सिलॉक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको बहुत सारी बुक्स में स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन के नाम से भी होता है। आज मैं आपको ना 80 क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, तो वीडियो की लेंथ अप्रॉक्स 4 आवर्स है। अगर आपने मेरी वीडियो देख ली शुरू से लेके एंड तक तो मेरी गारंटी है कि आज के बाद आप कभी भी सिलॉक्स के क्वेश्चंस गलत नहीं करोगे और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बिल्कुल साइंटिफिक वे से हम करवाएंगे आपको, किस तरीके से कैसे वर्क करता है सब कुछ बताऊंगा। तो अगर आप बिल्कुल चैनल पे नए हो, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आप हमारे चैनल को सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो और कनेक्ट हो जाओ। आपको हमारे चैनल पे MATHS और Reasoning की complete classes free of cost मिलती है। फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने इतना सिलेबस खत्म करवा रखा है कि अगर आप इसे फॉलो करते हो तो आपको और कुछ फॉलो करने की जरूरत नहीं है, आप कोई भी एग्जाम इजीली निकाल दोगे। और क्लासेस की पीडीएफ के लिए हमारा Telegram channel maths by Abhinav Rajput, okay, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अदरवाइज आप maths by Abhinav Rajput without space search करोगे टेलीग्राम पे तो मेरा चैनल आ जाएगा, उसमें भी कनेक्ट हो जाना। क्लासेस की पीडीएफ मिलेगी, कोई फालतू का फर्जी चीजें नहीं मिलेंगी आपको, सिर्फ और सिर्फ क्लास से रिलेटेड चीजें ही मिलेंगी। अब Reasoning के लिए आपको कुछ बुक्स भी फॉलो करना होगा। बुक्स कौन सा फॉलो करना है तो आप किरण की ये दोनों बुक फॉलो कर सकते हो। दो में से मतलब एक ही, एक हिंदी मीडियम के लिए है, ये हिंदी मीडियम के लिए, ये इंग्लिश मीडियम के लिए है, ठीक है। आप इसे फॉलो कर लेना, ये सफिशिएंट हो जाएगा आपको लिए। इसी में से क्वेश्चंस हम उठाते हैं, आप हमारी जो क्लासेस होती है वो इन्हीं में से होती है। इन क्लासेस की अच्छी बात यह है कि पीछे ना जो सॉल्यूशन दिया हुआ है वो भी बहुत साइंटिफिक है, इजीली आपको समझ में आ जाएगा। प्रीवियस ईयर के बेस पे क्वेश्चंस है, इनमें वही क्वेश्चंस होते हैं जो पीछे के एग्जाम्स में आ रखा है। तो अगर आप SSC के क्वेश्चंस करते हो तो बाकी के क्वेश्चंस तो आप ईजिली ही कर लोगे, ठीक है, आराम से हो जाएगा, ओके। तो ये वाली बुक्स रेफर करना, बाय लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यही नहीं, इसके अलावा जो SSC से रिलेटेड जितनी भी किताबें हैं उन सबका मैंने बाय लिंक दे रखा है। अगर किसी को डाउट होगी हमें कौन कौन सी किताब खरीदनी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, वहां से जाके आप इसे बाय कर सकते हो। अब अगर आप में से कोई SSC या बैंकिंग या रेलवे या कोई भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है ना, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है और चाहता है कि MATHS की क्लासेस की जरूरत है उसे, और वो चाह रहा चाहता है कि पेड क्लासेस में इनरोल होना, देखो फ्री में मैंने ऑलरेडी बहुत कुछ करवा रखा है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो I would suggest कि आप हमारा ये कोर्स ले लो। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक मिल जाएगा। MATHS का कंप्लीट सिलेबस आपको इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अगर आप ये कोर्स लेते हो तो आपको MATHS के लिए कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है। हम लोग क्लास वर्क के क्वेश्चंस करते हैं, होमवर्क के क्वेश्चंस करते हैं, होमवर्क आपको दिया जाता है, आप होमवर्क क्वेश्चंस करते हो और उसी होमवर्क का वीडियो सॉल्यूशन आपको यूट्यूब पे भी मिलता है। इसके अलावा हमारा एक टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप है, उसमें मैं वीक में एक से दो दिन आता हूं लाइव और वन टू वन आपके सेशंस को लेता हूं, आपके जो भी क्वेश्चंस होते हैं उनका सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करता हूं और आपको बताता हूं कि कैसे तैयारी करनी है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक साल की वैलिडिटी है। इसके साथ, इस कोर्स के साथ आपको अप्रॉक्स डेढ़ सौ से दो सौ मॉक्स भी मिल जाते हैं जो SSC के प्रीवियस ईयर पे बेस्ड है। मतलब कोई भी ऐसा फर्जीवाड़ा वो नहीं है। सौ सेक्शनल मॉक है, चालीस प्री के मॉक्स है जिसमें से बीस के करीब अपलोड हो चुके हैं, बाकी बीस भी धीरे धीरे अपलोड हो जाएगा और ये सब आपको इसके साथ फ्री में मिलेगा। तो अगर आप ये ले लेते हो तो ऑल इन वन है। और ये व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। जिस समय भी आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस समय के प्राइसेस के लिए और डिस्काउंट के लिए आप इस पे व्हाट्सअप नंबर कर लेना, उस समय जो भी कोड होगा ये आपको प्रोवाइड कर देंगे, यानी बेस्ट बाय आपको मिल जाएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बेसिक्स देखते हैं क्या है, उसके बाद मैं आपको दस टाइप के क्वेश्चंस करवाऊंगा जिसमें आपको मैं डायग्राम बनाना सिखाऊंगा कि कैसे इसमें डायग्राम बनता है। ओके, और फिर हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो अस्सी क्वेश्चंस है, दस टाइप है, तो कुल मिला के नब्बे के करीब क्वेश्चंस है। धीरे धीरे करेंगे सब हो जाएगा। ओके, तो मेनली पहले जो दस टाइप्स है और स्टार्टिंग में आपको इंग्लिश में मिलेंगे, उसके बाद सब बाइलिंगुअल है, क्वेश्चन सारे बाइलिंगुअल है, यानी हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। देखो सबसे पहले इसमें ना तीन टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक आता है ऑल ए आर बी, एक होता है सम ए आर बी, और तीसरा होता है नो ए आर बी। ठीक है, ये तीन स्टेटमेंट है, तीनों का डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए। अगर आप डायग्राम बना लोगे तो आप इजीली कर लोगे क्वेश्चंस को, इजीली कर लोगे। ऑल ए आर बी का मतलब यह हुआ कि जितने भी ए है, समझना मैं हिंदी में भी समझा दूंगा, don't worry. All A are B का मतलब है जितने भी ए है ना वो सभी बी है, जितने भी ए है वो सभी बी है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको ऐसे देखता हूं, लिखता हूं ऑल बिहारीज आर इंडियंस। बोलो कुछ गलत बोला मैंने? नहीं ना? आगे देखो, all Indians are Asian, Asians. क्या मैंने कुछ गलत बोला? इसका मतलब यह है कि जितने भी बिहारीज हैं वो सारे इंडियंस हैं, जितने भी इंडियंस हैं वो सब एशियंस हैं। ऐसे ही ऑल ए आर बी, तो हम इसको डायग्राम में कैसे बनाते हैं? सिंपल, हम क्या करेंगे, इसको ऑल ए आर बी को हम कैसे बनाएंगे, तो हमने ना एक ये गोला कर दिया। ये कौन है? ये ए है। ये सभी लोग कौन है? ये सब ए है। ये सब कौन है? ए है। तो ऑल ए आर बी का मतलब ये हुआ कि जितने भी ए है ना वो बी के अंदर ही आता है।
बी के अंदर और भी बहुत कुछ हो सकता है, और भी बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन ए जो है कंप्लीटली वो बी के अंदर आता है, ऑल ए आर बी। यहां पे ध्यान रखना बी बड़ा है ए से। ऑल ए आर बी का मतलब यही हुआ कि बी बड़ा है। जब मैं कहता हूं कि all Biharis are Indian, that means कि बिहारी छोटा टर्म हुआ, इंडियंस बड़ा टर्म हुआ। हम सब भारतीय हैं लेकिन उसमें से कुछ लोग ही बिहार के हैं। ओके, तो ऑल ए आर बी का मतलब ये हुआ। क्लियर है? ऑल ए आर बी का डायग्राम कैसे बनाओगे? सिंपल, ये वाला देखो, ये है ए है जैसे, तो ऑल ए आर बी ये डायग्राम बनता है। अंदर वाला ए है, बाहर वाला बी है। इस पे हम इतने अभी क्वेश्चंस करने वाले हैं ना, आपको जो भी थोड़ा बहुत डाउट रह भी जाता है ना सब क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल भी परेशान मत होना। पहला टर्म क्या था? ऑल ए आर बी। आगे देखो, सम ए आर बी का मतलब क्या है? सम ए आर बी, ठीक है, सम ए आर बी, इसको मैं लिख सकता हूं some some Hindus are Indians, कुछ हिंदू ही इंडियन है। इसका मतलब यह हुआ, जैसे इसका डायग्राम देखो मैं ऐसे बनाऊंगा, ये है हिंदू, ये कौन है? ये हिंदू है। मैं लाइव एग्जांपल ले रहा हूं ताकि आप रिलेट कर पाओ। सम हिंदू आर इंडियंस। अब आप बोलोगे कि क्या सारे हिंदू इंडियंस हैं? क्या सारे हिंदू इंडियंस हैं? नहीं, नेपाल में भी हिंदू है, ठीक है, नेपाल में भी है, पाकिस्तान में भी है, बांग्लादेश में भी है, और भी पता नहीं कौन कौन से देश में है। तो सारे हिंदू भारतीय तो नहीं है, ठीक है। तो some Hindus are Indians, some Hindu are Indians, मतलब ये हो गया जैसे ये हिंदू है और ये इंडियंस है, तो ये वाले जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है हिंदू का, ये कौन है? ये इंडियन है। देखो इंडिया में भी बहुत सारे पार्ट है जो हिंदू नहीं है, क्योंकि इंडिया में भी तो मुस्लिम्स है, सिख्स है, ठीक है, क्रिश्चियंस है, पता नहीं कितने सारे और भी धर्म है। तो इस तरीके से कभी भी सम ए आर बी आए तो सम ए आर बी इस तरीके से फिगर बनेगा। क्लियर है? एग्जाम्पल्स मेरे थोड़े कंट्रोवर्सल है, प्लीज नीचे <laughs> कमेंट बाजी में हिंदू मुस्लिम मत करना। इस चक्कर में मेरे को टेलीग्राम चैनल से पता नहीं कितने सारे लोगों को बाहर करना पड़ता है। No A R, no A R B, देखो कभी भी नो ए आर बी आ जाए ना तो ऐसे लिखो नो ए आर बी। मैंने क्या किया, इधर ए बना दिया, इधर बी बना दिया, और बीच में मैंने ना एक रॉड खींच दिया। इस रॉड का मतलब है ये कभी मिल नहीं सकते एक दूसरे से, ये बीच की जो रेखा है ना ये हमेशा रहेगी, ये कभी मिल ही नहीं सकते, यानी no A R B. For example no terrorist are Indian, कोई भी आतंकवादी इंडियन नहीं हो सकता। अगर वो आतंकवादी है तो वो इंडियन नहीं है, अगर वो इंडियन है तो आतंकवादी नहीं है, तो ये कभी भी मिल नहीं सकते। ठीक है, तो नो में आपको क्या करना है, बेसिकली ये वाला एक लाइन खींच देना है, ये वाला क्या करना है, एक लाइन खींच देना है, बस। नो ए आर बी का मतलब ये हुआ। क्लियर है? तो तीन फिगर बनते हैं। मेनली इसमें होता क्या ना, आपको स्टेटमेंट दे दिया जाता है और उससे ना आपको एज्यूम करना होता है, उससे ना आपको एज्यूम करना होता है। नीचे एजम्पशंस भी दे देते हैं आपको, नीचे ना एक तरह से निष्कर्ष दे देंगे आपको और आपको बताना है कि क्या ये है या नहीं है। तो देखो एक बार फिर से, ऑल ए आर बी का मतलब है ये, ये छोटा वाला ए है, बड़ा वाला बी है। सम ए आर बी का मतलब है ये, ये ए है, ये बी है, और नो ए आर बी का मतलब है ये ए, ये बी, ये दोनों मिल नहीं रहे। तो इस तरीके से हम डायग्राम्स बनाते हैं। ओके, अभी मैं आपको कुछ टाइप्स बताऊंगा, उसको कैसे हम डायग्रामिकली उसको हम लिखेंगे और उससे क्या-क्या चीजें हम एज्यूम कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखो जैसे टाइप वन है, ये कह रहा है ऑल डॉग्स आर एनिमल, जितने भी डॉग्स है एनिमल है। अगेन हिंदी पे मत जाना, जितना बोला जाए क्वेश्चन में उतना ही करना, अपना दिमाग को प्लीज मत लगाना। ठीक है, ऑल डॉग्स आर एनिमल, ये है डॉग्स, ये कौन है, ये है डॉग्स, ये जितने भी डॉग्स है ये क्या है, ये एनिमल है। ऑल डॉग्स आर एनिमल, मैंने पहला वाला फिगर बना दिया, all dogs are animal. Clear है? अब दूसरा वाला देखो, ऑल एनिमल आर काउज। देखो ऑल एनिमल, जितने भी एनिमल है ना वो काउज भी है, यानी जितने भी जानवर है वो गाय तो है ही है, सभी जानवर गाय हैं। ऑल एनिमल्स आर काउज, तो एनिमल छोटा हो जाएगा, काउ बड़ा हो जाएगा। अब देखो जब दोनों को मिलाना होगा तो हम क्या करेंगे, देखो डॉग्स के ऊपर एनिमल है और एनिमल के ऊपर काउज है, तो हम इस तरीके से फिगर बना सकते हैं। ठीक है, अब देखो इसका मतलब क्या क्या हो सकता है, इसका मतलब आप क्या क्या एज्यूम कर सकते हो। मैं सिर्फ एजम्पशन बता रहा हूं, मैं लिख सकता हूं ऑल डॉग्स आर काउज। बताओ क्या सारे डॉग्स काउज हैं? खुद देखो, ये डॉग है, ये एक गाय है, तो गाय के अंदर ही तो डॉग आ रहा है ना। अब मैं कहता हूं all Biharis are Indians and all Indians are Asians, तो क्या बिहारी एशियंस नहीं है? है ना? तो यही एक एजम तो हम ये कर लेते हैं कि ऑल डॉग्स आर काउज। ऐसे ही और क्या-क्या चीजें एज्यूम कर सकते हैं? क्या मैं कह सकता हूं ऑल काउज आर डॉग्स, क्या मैं ऐसा कह सकता हूं? बताओ सही होगा या गलत होगा? क्या सारे काउ क्या डॉग है? अब खुद देखोगे कि भैया नहीं है। क्यों? काउ इतना है, डॉग सिर्फ इतना है, तो ये वाला पार्ट तो है, ये वाला पार्ट तो नहीं है ना, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं सम काउज आर डॉग्स, ये बिल्कुल करेक्ट है। देखो कुछ गाय तो डॉग है ही ना, खुद देखो कुछ कुछ काउ, इस सारे काउ में इतना जो है वो डॉग है, तो कुछ काउ तो डॉग है ही ना, तो सम काउज आर डॉग्स, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, ऐसे ही मैं लिख सकता हूं सम काउज आर एनिमल्स, यानी कि कुछ गायें जो है, ठीक है, कुछ गाय जो है वो एनिमल भी है, सभी नहीं है, सभी नहीं है, क्योंकि देखो काउ अपने आप में बड़ा है, ये जो ऊपर वाला पार्ट है, ये वाला जो पार्ट छूट रहा है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये थोड़ी ना एनिमल है। तो इस तरीके से हम इंटरफेयर करते हैं, इस तरीके से हम एज्यूम करते हैं। ओके, मैं अभी पहले हम पहले दस टाइप्स में हम सिर्फ और सिर्फ डायग्राम बनाना सीखेंगे। एजम्पशंस इतने क्वेश्चंस करोगे अपने आप एज्यूम करना आ जाएगा। और कोशिश करना कि एटलीस्ट पहले बीस तीस क्वेश्चंस तक ना नॉन स्टॉप देखना, ब्रेक में देखोगे समझ में नहीं आएगा। देखो दूसरा वाले टाइप में क्या कह रहा है, ऑल टॉयज आर एलिफेंट्स, जितने भी खिलौने हैं ये क्या है, टॉयज है, all toys are elephants. Clear है? पहले वाले का डायग्राम तो हमने ये बना दिया। दूसरे वाले का कह रहा है ऑल एनिमल आर एलिफेंट, यानी कि जितने भी एनिमल है ना वो एलिफेंट भी है। ऑल एनिमल्स आर एलिफेंट। अब देखो एलिफेंट के अंदर टॉयज भी है, एलिफेंट के अंदर एनिमल भी है, ठीक है। दैट मींस कि all toys are elephant, all animal are elephant. अब इस दोनों को जब एक साथ बनाओगे ना तो दो तरीके से बन सकता है या फिर इवन तीन तरीके से बन सकता है। देखो अब इन इसी डायग्राम को मैं कैसे एक करूंगा, ठीक है। इसी डायग्राम को अगर मुझे एक जगह लिखना हो तो मैं कैसे लिखूंगा, देखो ये है एनिमल, ठीक है, मैं इसके तीन केसेस बना के दिखाता हूं आपको। ये है एनिमल, ये भी है एनिमल और ये भी है एनिमल, ठीक है। अब देखो इन्हीं को पढ़ते हैं, all toys are elephants, sorry ये एलिफेंट लिखना था मुझे, अब देखो ऑल टॉयज आर एलिफेंट्स, ये रहे टॉयज, ये रहा elephant, and all animal animal are elephant, ये रहा एनिमल। क्या नहीं लिख सकता मैं ऐसा ही? देखो ये है हमारा डॉग्स, सॉरी डॉग बोल रहा हूं मैं, उम, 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 ये है हमारा टॉयज और ये है हमारा एनिमल। देखो सही है नहीं है? All toys are elephants, all animal are elephants, इन दोनों में कोई रिश्ता ही नहीं है, कोई देखो टच ही नहीं हो रहा है एक दूसरे से, कोई रिश्ता नहीं है। अब मैं ऐसा भी तो बना सकता हूं ना, यानी कि कुछ टॉयज एनिमल हो सकते हैं, कुछ टॉयज एनिमल हो सकते हैं ना भैया, कुछ टॉयज तो एनिमल हो सकते हैं, या फिर एक हो सकता है कि सारे टॉयज एलिफेंट के अंदर ही हो, मतलब जितने भी टॉयज हो ये एनिमल के अंदर हो, या हो सकता है कि एनिमल अंदर हो टॉयज बाहर हो। ऐसे कितने भी केस बन सकते हैं ना, कितने भी केस बन सकते हैं, बहुत। मतलब आप देखोगे एक ये बना दिया हमने, यहां बीच में एक हमने नो डाल दिया, मतलब ये no, no toys are elephants, यानी गैप है। एक हमने बना दिया ये, ये एनिमल है, सॉरी ये एलिफेंट है, ऊपर जो है एलिफेंट सबसे बड़ा है ना, ठीक है, ये एनिमल है और ये टॉयज है। देखो मैं ये कह रहा हूं कि इसने ना टॉय और एलिफेंट का रिश्ता बताया है, एनिमल और एलिफेंट का बताया है, लेकिन टॉय और एनिमल का तो नहीं बताया ना। टॉय और एनिमल का हम एज्यूम कर सकते हैं, क्या एज्यूम कर सकते हैं कि टॉय और एनिमल एक नहीं है, अलग अलग है। तो ये वाला डायग्राम मैं बोलूंगा कुछ टॉय एनिमल है तो ये बनेगा, सारे टॉयज एनिमल है तो ये बनेगा, सारे एनिमल टॉयज है तो ये बनेगा। तो इस तरीके से चार फिगर बन रहे हैं। अब आप सोचोगे एग्जाम में क्या बनाया जाए, एग्जाम में क्या बनाया जाए, इसमें से ना जो सबसे आसान है, सबसे आसान है वो ये वाला है। इसमें हमें अपना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, हमें सिंपल बोला है कि भैया जो क्वेश्चन में बोला गया है ना, मैं सिर्फ उतना ही ध्यान दूंगा, बाकी नहीं दूंगा। जितना क्वेश्चन में पूछा गया है, बोला गया है, वही मैं ध्यान दूंगा, बाकी चीज नहीं दूंगा। तो मैं बस इतना जानता हूं कि अगर तुम्हें, तुम्हारे पास ये आए तो आप कौन सा फिगर बनाओगे, आप ये वाला फिगर बनाओगे जो पहला वाला फिगर है, बाकी तीन बनाने की जरूरत आपको नहीं है। ऐसे कितने भी फिगर्स बनाए जा सकते हैं, बट उसमें आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये एक तरह से फिगर बनाने का मेथड है, इसीलिए फिगर बनाना सीखो। अगर फिगर बनाना सीख गए तो सारा कर लोगे। अब जैसे थर्ड देखो क्या कह रहा है, ऑल कप्स आर ग्लासेस, जितने भी कप है ना ये ग्लासेस भी है, ठीक है। अब देखो ये कह रहा है सम ग्लासेस आर स्पून्स, कुछ ग्लासेस आर स्पून्स है, सम ग्लासेस आर स्पून्स, ये है ग्लास और ये है स्पून्स।
ठीक है, देखो all cups are glasses, some glasses are spoons. अब अगर मुझे एक साथ बनाना हो तो देखो ऑल कप आर ग्लासेस, ये कप है, ये ग्लास है, और ये क्या है, स्पून्स है। एक तो हमने ये बना दिया, एक फिगर तो हमने ये बना दिया, एक फिगर ये भी तो बन सकता है ना, ये कप है, ये ग्लास है और ये स्पून है। यानी कि some cups are spoons too, या फिर नो कून, नो कप आर स्पून्स। एक ये भी तो बन सकता है ना, ये कप्स है, ये ग्लासेस है और ये स्पून्स है, यानी कि जितने भी कप है वो स्पून के अंदर है। तो अब देखो ये तीन फिगर बन सकता है, ये तीन फिगर बन सकता है। आप हो सकता है आप कोई चौथा फिगर भी बना दो, शायद बन भी जाए, कोई बड़ी बात नहीं है, कितने भी पॉसिबिलिटीज बना सकते हो। लेकिन अब बताओ इसमें से कौन सा सबसे ज्यादा आसान है। देखो हमारे लिए आसान क्या है, हमेशा अपना दिमाग लगाओ कि भैया रिश्ता स्थापित मत करो, अपने तरफ से एज्यूम मत करो, ठीक है। आदित्य रॉय कपूर, ये क्या नाम है चंकी पांडे की बेटी का, उसको डेट कर रहा है या नहीं कर रहा, उस पर दिमाग नहीं लगाना। डेट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, क्या पता शादी करने वाले। अरे इतना दिमाग क्यों लगाना, हम एक ही चीज जानते हैं, हमें नहीं पता इनके बारे में कुछ भी, तो हम मानेंगे इनके बीच में कोई रिश्ता नहीं है। देख रहे हो, कप और स्पून्स के बीच में कोई रिश्ता नहीं है। जो सबसे आसान और जो सबसे पहला थॉट आए, अगर पहला थॉट आपका ये सब आ रहा है ना, that means कि भैया आप चुगलखोर हो, ठीक है, ये वाला बनना चाहिए। ओके, तो ये वाला फिगर आपको बनाना है, बाकी सब चीजों पे ध्यान नहीं देना है इतना। बाकी एजम, जो एज्यूम, एजम्पशंस होते हैं ना, उसको देखकर हमें ज्यादा पता चलता है। फिगर बनाना सीख रहे हो आप। सम ट्रीज आर लीव्स, देखो ये है trees, some trees are leaves, some trees are leaves and all leaves are fruits. जितने भी लीव्स है ना वो फ्रूट्स भी है। दिख रहा है क्या ग्रीन, देखना, all leaves are fruits. Clear है? इसका यही फिगर बनेगा, इसका आप कोई और फिगर नहीं बना पाओगे। और बन सकता है क्या? नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि देखो अगर सम ट्रीज लीव्स है ना और ऑल ट्रीज फ्रूट्स है, तो अपने आप कुछ ट्रीज तो फ्रूट्स होंगे ही होंगे, ठीक है, कुछ तो होंगे ही होंगे। क्लियर है? इसमें यह डायग्राम बनेगा। डायग्राम बनाओ अभी, बस डायग्राम बनाओ, एजम्पशंस हम थोड़ी देर में करने लग जाएंगे। ऑल ड्यू इज वाटर, जितने भी ड्यू है ये वाटर है, all dews are water, all dew are waters, ठीक है, पहला वाला case. Some dew is stone. अब देखो सम ड्यू इज स्टोन, तो एक तो ये बना सकते हैं हम सम ड्यू इज स्टोन, या फिर एक ये भी तो बना सकते हैं ना हम कि ये जो ड्यू है ऐसे भी तो बना सकते हैं ना। देखो मतलब एक केस में हमने स्टोन को छोटा बनाया, एक में हमने बड़ा बना दिया। जब हमने छोटा बनाया तो हमने सारे स्टोन को वाटर के अंदर रखा, जब हमने बड़ा बनाया तो इसका मतलब है कि some stone are water, some stone are water. क्या फिजिबल है, क्या फिजिबल है? ये वाला फिजिबल है, ध्यान रखना, ऑल वाला नहीं, ये वाला। हम मान के चलेंगे कि हम क्यों मानेंगे स्टोन छोटा है, हम तो मानेंगे स्टोन भी बड़ा है भैया, ठीक है। तो ये दोनों ही केस बन सकते हैं इसमें, ये दोनों ही केस बन सकते हैं। I hope यहां तक क्लियर होगा। अभी हम फिगर बना रहे हैं, एजम्पशंस जैसे जैसे आएगा मैं बता दूंगा, मैं पूरा तर्क के साथ बताऊंगा कि क्यों हो सकता है क्यों नहीं हो सकता। ऑल कॉपीज आर बुक्स, जितने भी कॉपीज हैं ये बुक्स भी हैं, ठीक है। And some pens are book, देखो सम पेन्स आर बुक, ये हमने पेन बना दिया साथ में। अब आप बोलोगे कि पेन और कॉपी को क्यों नहीं मिलाया? अरे क्यों जबरदस्ती का क्वेश्चन को टफ करें? सबसे आसान क्या है, सबसे कम एजम्पशन कब बनेगा? जब हम कॉपीज और पेन के बारे में कुछ, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ नहीं कह रहा कॉपी और पेन का, कुछ कह ही नहीं रहा, तो हम क्यों जबरदस्ती जोड़े? जोड़ने का हम जोड़ सकते हैं। देखो अब देखो इस फिगर को कैसे बनाया जा सकता है। ये कॉपीज था, ये बुक्स था, ठीक है। मैंने ऐसे भी बना सकता था पेन्स को, ये पेन है, या फिर मैं ऐसे भी बना सकता था, ये कॉपी है, ये बुक है, सारे कॉपीज पेन्स में आ गए। क्योंकि जब मैं कहता हूं सम पेन आर बुक, तो इन दोनों के बीच में रिश्ता दिखा रहा है कि सम पेन, सम, सम, यहां पे तीनों ही जगह पे सम है, लेकिन कॉपी और पेन का हो सकता है कि नो कॉपी आर पेन हो, या फिर हो सकता है कि सम कॉपी आर पेन हो, या हो सकता है ऑल कॉपीज आर पेन्स हो। क्लियर है? ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। लेकिन हां, कॉपी के अंदर पेन नहीं आ सकता, कॉपी के अंदर पेन नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि साफ साफ बोल रहा है कि सम बुक्स आर पेन्स है। इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि ऑल पेन्स आर बुक्स। ठीक है, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। I know थोड़ा कंफ्यूजिंग होगा, बट धीरे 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 हो जाएगा। एक ही दिन कंफ्यूज होना, चार घंटे की वीडियो है, हो जाओ confuse. Some mangoes are guava, कुछ आम अमरूद है, ठीक है, कुछ आम अमरूद है और सम गुआवा इज बनाना, और कुछ अमरूद क्या है, बनाना यानी कि केला। ठीक है, इसका एक नॉर्मल फिगर ये बनेगा। हमें क्योंकि आम और बनाना में कोई रिश्ता नहीं है, मैंगो और आम में कोई रिश्ता नहीं है, तो आपको जबरदस्ती जोड़ना नहीं है इसे, आपको थोड़ा थोड़ा वो करना है। क्लियर है? ये वाला फिगर बनेगा। अब बनाने को आप ये भी कर सकते होगे, देखो जैसे ये आम है, ये अमरूद है, केला है तो केला को इससे जोड़ दिया मैंने, क्या फर्क पड़ता है। या फिर मान लो जैसे देखो ये आम था, ये अमरूद था और ये केला था, या मैं ये भी तो कह सकता हूं ना, ये आम है, ये अमरूद है, ये आम, ये अमरूद और ये केला है। फिगर मैं कोई सा भी बना सकता हूं, लेकिन जो सबसे आसान हो वो बनाओ। जितना बोला जाए उससे ज्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना। ओके, क्वेश्चन नंबर आठवां देखो क्या कह रहा है, ऑल सॉल्ट इज शुगर। देखो ये है सॉल्ट, जितने भी नमक है ना वो चीनी भी है। All salt are sugar, no sugar is pulse. इसका एकमात्र फिगर यही बनेगा। देखो इसमें साफ साफ दिख रहा है कि देखो जितने भी चीनी है, इसको ऐसे देखो, all Biharis are Indians, no Indians are terrorist. ठीक है, अब देखो अगर सारे बिहारी इंडियन है और कोई इंडियन आतंकवादी नहीं है तो इसका मतलब तो सिंपल है ना कि बिहारी और टेररिस्ट नहीं हो सकते। सिंपल ये रिश्ता। ठीक है, देखो सिंपल सी बात है, मेरी फैमिली मान लो एक पड़ोसी से बात नहीं करती तो इसका सिंपल मतलब है कि मैं भी नहीं करता हूं। ठीक है, क्योंकि मैं भी तो फैमिली का पार्ट हूं ना, समझो इस चीज को। नो मोबाइल्स आर लैपटॉप, देखो ये मोबाइल है और ये लैपटॉप है, जैसे ही नो बोल दिया तो बीच में एक लाइन खिंच जाएगी, no mobiles are laptop. Okay, all laptop are computer, all laptop are computer. अब देखो सिंपल सी बात है, कंप्यूटर और मोबाइल का कुछ रिश्ता इसने क्वेश्चन में नहीं बोला है तो आपको बनाने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो बना सकते हो। अब देखो इसका फिगर ये बन सकता है, मोबाइल लैपटॉप कंप्यूटर, ये मोबाइल, ये लैपटॉप, ये कंप्यूटर, ये मोबाइल, ये लैपटॉप, ये कंप्यूटर, या फिर ये मोबाइल, ये लैपटॉप, ये कंप्यूटर।
ये तीन फिगर बन सकता है, लेकिन जो सबसे आसान है वो ये वाला है। इसे बनाने का मतलब है कि जबरदस्ती आपने दिमाग लगाया है, आपने घुसाया अपना दिमाग, नहीं घुसाना। ओके, इसका मतलब ये नहीं कि ये हो नहीं सकता, ये हो सकता है, दिमाग में ये भी रखना है कि ये भी हो सकता है। ओके, टेन देखो, सम ऑरेंजेस आर एप्पल, कुछ ऑरेंजेस जो है वो एप्पल है। जैसे देखो ये कुछ संतरे हैं, ये क्या है, ये एप्पल है। Some oranges are apples, no apple is fruit. ठीक है, अब देखो इसका और क्या क्या बन सकता है। ये ऑरेंज है, ये एप्पल है, नो एप्पल इज, ये एप्पल था, नो एप्पल इज फ्रूट, ये भी तो बना सकते हो ना। या फिर ये एप्पल था, ये ऑरेंज था, ये फ्रूट है। यानी हम ये भी कह सकते हैं कि all fruits are orange, some fruits are oranges, ठीक है, नो ऑरेंजेस आर फ्रूट्स। ये तीनों ही केस बन सकता है, क्योंकि हमें ना उन दोनों के बीच का रिश्ता पता ही नहीं है, तो ना हम कंफर्म करेंगे ना हम डिनाई करेंगे। अगर कोई आपसे बोले कि अनन्या पांडे का अभी रिलेशनशिप है, आ, क्या नाम उसका, आदित्य रॉय कपूर से, तो आप क्या बोलोगे? हाँ हो भी सकता है, हाँ है, नहीं यार नहीं है, हो भी सकता है। मतलब अपनी तरफ से कुछ भी कंफर्म नहीं करना। सामने वाला कंफर्म कर रहा है ना तो उसको डिनाई भी करो, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता भाई, रिश्ता कहां है भैया जब तक कोई वो ना करे तो। तो I hope यहां तक क्लियर होगा। अब हम क्वेश्चंस पे जा रहे हैं, आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कि कितना मजेदार सब्जेक्ट है ये, बहुत मजेदार चीज है। अब देखो जैसे पहला ही क्वेश्चन, स्टेटमेंट दे रखा है, some buses are plant, some bushes, झाड़ियां हैं, बुशेस है, बसेस नहीं है, सम बुशेस आर प्लांट्स, कुछ झाड़ियां पौधे हैं। देखो ये है some bushes are, some bushes are plants, clear. दूसरा देखो, ऑल बुशेस आर प्लांट्स, ये क्वेश्चन ही इनकम्प्लीट है यार, पहला ही क्वेश्चन <laughs> टाइपिंग एरर है, छोड़ो इसको, ठीक है। इसका स्टेटमेंट कंक्लूजन दे रखा है, स्टेटमेंट नहीं दे रखा। चलो यहां से देखो, हाँ देख रहे हो क्वेश्चन ही गलत है, स्टेटमेंट दे रखा है, कंक्लूजन नहीं है। यहां से देखोगे स्टेटमेंट होगा, कंक्लूजन होगा और नीचे आपके पास चार ऑप्शंस होंगे और उनमें आपको टिक करना होगा। तो दूसरा क्वेश्चन से सीधा स्टार्ट करते हैं हम। क्या कह रहा है, सम मैंगोज आर फ्रूट्स, कुछ मैंगो फ्रूट्स है। यह है हमारा mango, some mango are fruits, ठीक है। And no fruit is vegetable, no fruit is vegetable, देख रहे हो, एक तो ये बना दिया हमने। अब इसी वेजिटेबल को यहां पे भी तो रख सकते हैं ना, बोलो बोलो बोलो, या फिर वेजिटेबल को ऐसे भी तो बना सकते हैं ना। मतलब हमने तीन केसेस बना दिए। पहले केस में वेजिटेबल और मैंगो में कोई संबंध नहीं है, दूसरे केस में जितने भी वेजिटेबल है वो सारे मैंगो है, और तीसरे केस में कुछ वेजिटेबल और जो है वो मैंगो है। बट आसान ये वाला है, ध्यान रखना, जो सबसे पहला आए, क्योंकि इसका और इसका कुछ नहीं कर रखा तो हम मान के चलेंगे इनके बीच में कोई रिश्ता नहीं है। अब स्टेटमेंट तो हमने पास कर दिया, अब कंक्लूजन देखो, some mangoes are vegetables, some mango are vegetable. भैया कुछ कंफर्म नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो ये वाला स्टेटमेंट हम नहीं मानते, हम नहीं मानते ये वाला, ये वाला स्टेटमेंट हम नहीं मानेंगे। आगे देखो, सम फ्रूट्स आर मैंगोज। एक बात बताओ, सम मैंगोज आर फ्रूट्स है, सम मैंगोज आर फ्रूट्स है, तो सम फ्रूट्स आर मैंगोज भी तो होगा ना। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट सही है कि अगर देखो कुछ आम फल है तो कुछ फल भी तो आम है। तीसरा देखो, no vegetable is mango, no vegetable is mango. अभी इसने बोला था सम, उसने बोला कि भाई कुछ आम सब्जी है, आप बोलोगे नहीं है। फिर वो बोलेगा कि अच्छा ठीक है कोई वेजिटेबल आम नहीं है, मैं बोलूंगा वो भी सही नहीं है। मैंने बोला ना जब तक कंफर्म ना हो हम इसको भी नहीं मानते, हम दोनों को ही नहीं मानते। क्यों? क्योंकि देखो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। मैंने तीन केस बता दिया आपको, तो ये दोनों हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो अभी सबसे पहले क्या नहीं मान के चलोगे, ठीक है। अदालत को याद करो, ठीक है, हमारा जो लॉ है ये कहता है जब तक गवाह, जब तक वो क्या बोलते हैं उसको, गुनाह साबित ना हो जाए तब तक उसको हम ट्रीट करेंगे कि वो बेगुनाह है। तो भैया जब तक कंफर्म नहीं है ये, तो only two follows, only conclusion two follows. I hope clear है। हर क्वेश्चन के बाद आप क्या करोगे, हर क्वेश्चन को ना जब भी आप देखते हो, ठीक है, आप एक तरह से इनडायरेक्टली आप मेरी हेल्प कर सकते हो। हाउ क्वेश्चंस आता है, आप इसको पोज करो और करो और फिर आंसर्स आप नीचे कमेंट करो, तब आप सॉल्यूशन देखो। ये वीडियो चार घंटे की होगी, मैं चाहूंगा कि आप इसे आठ या दस घंटे में देखो, मतलब बैक लगातार पढ़ते हुए, कभी सिलॉक्स पढ़ना ही नहीं पड़ेगा जिंदगी में। साथ साथ देखो, अपने आप पता चल जाएगा कि क्या गलत है क्या सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री का देखो स्टेटमेंट क्या कह रहा है, ऑल कंप्यूटर्स आर इंस्ट्रूमेंट. जितने भी कंप्यूटर है ना वो सारे इंस्ट्रूमेंट है, ऑल कंप्यूटर आर इंस्ट्रूमेंट.
All computer are instrument. आगे देखो, some machines are computer, some machines are computer. तो देखो ये ऐसे भी बना सकते हैं हम और हम ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। जैसे एक तो ये बना दिया हमने सम मशीन्स आर कंप्यूटर, और एक बन सकता है ये, ये जैसे ये है और ये कंप्यूटर, जितने भी कंप्यूटर था वो इंस्ट्रूमेंट था, और एक हम ये भी बना सकते हैं मशीन्स। तो हम इसको पहले बनाएंगे, इसको बाद में बनाएंगे, गलत नहीं है ये, ध्यान रखना। इसको पहले बनाना है क्योंकि हम ये मान के चलेंगे कि मशीन जो है वो बड़ा है, इंस्ट्रूमेंट के जैसा ही बड़ा है ये भी, ठीक है। अब देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट सही है। All instrument are computer, all instrument are computer ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोला है। जब बोला गया है कि जितने भी बिहार के लोग हैं वो इंडियंस है, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि सारे इंडियंस ही बिहार के हैं। तो ऑल इंस्ट्रूमेंट आर कंप्यूटर बिल्कुल गलत, ठीक है। ऑल कंप्यूटर आर इंस्ट्रूमेंट, और अगर ऑल इंस्ट्रूमेंट आर कंप्यूटर कर दे तो वो गलत हो जाएगा, ध्यान रखना। सम वाला सही होता है, बाकी सब नहीं। सम मशीन्स आर इंस्ट्रूमेंट। अब देखो कुछ मशीन इंस्ट्रूमेंट तो है ही ना। अब खुद देखो ये मशीन है, ये मशीन है, अगर हम यहां बनाएं तो सारे ही मशीन इंस्ट्रूमेंट है, और अगर यहां पे बनाएं तो कुछ मशीन इंस्ट्रूमेंट है, और दोनों ही केस में आप बोल तो सकते हो ना कि भैया मशीन इंस्ट्रूमेंट तो है, या तो सारे हैं या कुछ है, लेकिन है, है। मशीन और इंस्ट्रूमेंट का रिश्ता स्थापित हमने कर रखा है दोनों ही केस में। जब तक नो नहीं होता तब तक कुछ तो होता ही है, तो दूसरा वाला सही है, सम मशीन्स आर इंस्ट्रूमेंट। तीसरा देखो, some instrument are machines, some instrument are machines, vice versa सही होता है, ओके, ये भी सही है। सम इंस्ट्रूमेंट आर मशीन्स तो है ही ना। देखो यहां पे देखो, अगर मैंने ये वाला फिगर बनाया तो कुछ इंस्ट्रूमेंट तो मशीन है ही है, ओके। और मैंने अभी भी बताया था कि सम वाला सही होता है, सम ए आर बी का मतलब है सम बी आर ए, तो only conclusion two and three follows, option number C, third का सी। फोर देखो, सम रिवर्स आर बुक्स, ठीक है, कुछ नदियां जो है ब्रुक्स, सॉरी ब्रुक्स धाराएं हैं, कुछ नदियां धाराएं हैं, कोई झरना धारा नहीं है, ठीक है। सम रिवर्स आर ब्रुक्स, देखो ये रिवर्स है, some rivers are brooks, no brook is a stream. Clear है? अब ये यहां पे भी बना सकते हैं, बाहर भी बना सकते हैं, मैंने बताया ऐसे में तीन केसेस बनते हैं, लेकिन हम इजीली वाला यही वाला केस मान के चलेंगे, ठीक है, ये वाला केस। आगे देखो, अब ये हमने स्टेटमेंट से तीन डायग्राम बना दिए। कंक्लूजन देखो, no stream is a book, ये सही है बिल्कुल। और देखो अगर no book is a stream हो जाए ना तो no stream is a book सही होगा, हमेशा ध्यान रखना। अगर बोल दे कि नो ए आर बी, इसका मतलब तो यही हुआ, ये ए है ये बी है, या मैं लिख दूं नो बी आर ए, दोनों ही सही है, ठीक है। सम वाला भी सही होगा, ऑल वाला बस सही नहीं होगा। तो some stream are river, no stream is a book, सही है ये, ठीक है। पहला वाला हमारा सही निकला। दूसरा देखो, some stream are river, some stream are river. देखो हमने जो डायग्राम बनाया, खुद देखो स्ट्रीम यहां रिवर यहां नहीं है ना, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, हम तो नहीं मानेंगे कि है, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, हम नहीं मानेंगे, लेकिन हम लास्ट में, लास्ट में some brooks are rivers, some brooks are rivers, हाँ ये तो देखो साफ साफ दिख रहा है कि सम ब्रुक्स जो है वो रिवर सही है, तो पहला और तीसरा सही है। Only conclusion first and third follows, option number A. I hope clear हो रहा होगा। भाई ये तो गिराओगे तुम, क्लियर है यहां तक? क्वेश्चन नंबर पांचवा देखो, सम मेन आर प्लेयर्स, ठीक है, देखो सम मेन आर प्लेयर्स, ठीक है, सम मेन क्या है? प्लेयर्स है। ऑल प्लेयर्स आर एथलीट, जितने भी प्लेयर है वो एथलीट है। जो एक बढ़िया सा फिगर बन रहा है ना उसका ये बन रहा है। अब आप देखो कंक्लूजन में no athlete is a man, no athlete is a man, बिल्कुल गलत। सम एथलीट मैन, साफ साफ दिख रहा है ये मैन है। कुछ एथलीट, ये वाला जो पोर्शन है ये तो है ही ना एथलीट, ये एथलीट मैन है ना। आगे देखो all man are athlete, all man are athlete, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। साफ साफ फिगर को देखो, क्या सारे मैन एथलीट है? अगर सारे मैन एथलीट होते ना तो फिगर कुछ ऐसा बनता। Some athlete are man, some athlete are man, बिल्कुल बिल्कुल ये तो है, कुछ एथलीट तो मैन है, खुद देख सकते हो कुछ एथलीट तो मैन है ही है। ओके, तो only three follows, option number D. आ रहा है समझ में? छठा क्वेश्चन देखो, देखो जितने भी टीचर्स हैं ना वो रिसर्चर्स है, ऑल टीचर्स आर रिसर्चर्स। ये टीचर्स हैं और ये सारे क्या हैं, ये रिसर्चर भी है। टी और आर लिखा करो, टाइम बचेगा। Okay, no researcher is unemployed, और जो भी रिसर्च करता है ना वो अनएम्प्लॉयड तो नहीं है। एक बात बताओ, सारे टीचर रिसर्चर है और जितने भी रिसर्चर है ना वो जॉब कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयड नहीं है, तो टीचर भी तो अनएम्प्लॉयड नहीं हो सकते। ये हमने फिगर बना दिया। अब देखो, सम अनएम्प्लॉयड आर टीचर्स, अरे कैसी बात कर रहे हो, बेरोजगार और टीचर, फिर टीचर का आएगा? टीचर कभी बेरोजगार नहीं होते। नो टीचर इज अनएम्प्लॉयड, बिल्कुल सही, ये बहुत अच्छा, कोई भी शिक्षक बेरोजगार नहीं है। एक बच्चा पढ़ रहा है तभी वो शिक्षक कहलाएगा, बच्चे नहीं है तो शिक्षक है नहीं, और बच्चे आ रहे हैं तो फिर वो है ही। सम टीचर्स आर अनएम्प्लॉयड, ये भी गलत है। No teacher is unemployed is only conclusion two follows, option number first. देखो अगर इस तरीके से सीख लेते हो ना, कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलोगे। फिगर देखकर आपको आंसर्स देना होगा। फिर देखो क्या statement, some male are swimmers, कुछ मेल स्विमर्स है और ऑल स्विमर्स जो है ना वो एथलीट है। इसका मतलब तो यही हुआ ना कि जितने भी मेल है वो एथलीट भी है, ठीक है। देखो some athletes are male, some athletes are male, बिल्कुल सही, कुछ एथलीट तो मेल है ही ना। नो एथलीट इज मेल, बिल्कुल गलत। Some athlete are swimmers, some athlete are swimmers, ये भी सही है। खुद देख लो, कुछ एथलीट स्विमर तो है ही ना, ये वाले बस नहीं है हमारे अकॉर्डिंग चलें तो, बाकी इतने वाले तो है ही ना। तो one and three follows, option number B. I hope clear होगा। आगे देखो, सम एनिमल आर मैमल, कुछ एनिमल मैमल होता है, कुछ एनिमल, जैसे अगर मान लो मैं इसका नाम एनिमल दे दूं, अच्छा अगर ये कर दिया तो सेप ही आता रहेगा। सम एनिमल आर मैमल, ठीक है, सम एनिमल आर मैमल और no mammal is herbivorous. Herbivorous बोलते हैं जो शाकाहारी होता है, ठीक है। देखो कुछ एनिमल्स जो है वो मैमल है, सारे जानवर मैमल्स नहीं हो सकते, ठीक है, और कोई भी मैमल जो है ना वो शाकाहारी नहीं है, ठीक है, नो मैमल्स इज हर्बीवोरस, ठीक है। ये हमने फिगर बना दिया, ये हर्बीवोरस है। अब देखो नो हर्बीवोरस इज मैमल, ये भी सही है। मैंने बोला था ना नो का वाइस वर्सा सही होता है। अगर all A, all A are not B तो all B are not A, या फिर ए आर नॉट बी तो बी आर नॉट ए, सही होगा। ठीक है, तो नो हर्बीवोरस इज मैमल बिल्कुल सही है। Some mammals are animal, some mammals are animal, देखो सम मैमल्स आर एनिमल बिल्कुल ठीक, ये वाला पोर्शन जो है, दूसरा वाला बिल्कुल सही है। तीसरा देखो, no animal is herbivorous, no animal is herbivorous, ऐसा कहीं कह नहीं रहा। मैंने बोला ना ये लोग अगर बोलते ना कि कुछ तो भी हम गलत बोलते, सही मतलब हमें इन दोनों के बारे में कुछ पता ही नहीं है, एनिमल और हर्बीवोरस के बारे में हमें कुछ पता ही नहीं है, तो भैया ये भी गलत। ठीक है, तो only conclusion 1 and 2 follows, only conclusion 1 and 2 follows, option number C is correct. I hope clear होगा। Question number 9, all roads are vehicle. जितने भी रोड्स है ये क्या है, ये व्हीकल है। और सम व्हीकल आर ट्री, कुछ व्हीकल ट्रीज भी है। देखो हमने इसको इसमें घुसाया नहीं जबरदस्ती, जितना कह रहा है उतना ही कहो, क्योंकि हमें ना अभी रोड्स और ट्रीज के बारे में क्वेश्चन कुछ कह नहीं रहा। जब क्वेश्चन ना कहे तो जबरदस्ती का फूफा नहीं बनना अपने को बीच में घुस के कि जबरदस्ती बिठा दिया, नहीं भैया जितना कह रहा उतना ही सुनेंगे अपन। आगे देखो, सम ट्रीज आर रोड्स, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ट्रीज और रोड्स तो हमें पता ही नहीं ना, अलग अलग है, दोनों ही अलग अलग है। ऑल व्हीकल आर ट्री, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ठीक है, ये भी गलत है, क्योंकि ऑल तो कहीं दिख ही नहीं रहा ना, तो neither nor, neither nor, sorry, some bulbs are LED, ठीक है, देखो कुछ बल्ब जो है ना वो एलईडीज है, ठीक है, some bulbs are LEDs, some LED are tubelights, कुछ एलईडी ट्यूबलाइट है। देखो जब तक ट्यूबलाइट और बल्ब का क्वेश्चन कुछ नहीं कह रहा तो आप जबरदस्ती घुसाना नहीं, ओके, फूफा नहीं बनना, मैं बार बार कह रहा हूं। सम ट्यूबलाइट आर बल्ब्स, फिर से वही देखो, हम नहीं पढ़ना इनके बीच में, गलत, बिल्कुल गलत, कुछ कह ही नहीं रहा। No tubelight is bulb, no tubelight is bulb, ये भी गलत है, दोनों ही गलत है। लेकिन अच्छा एक बात बताओ, सम ट्यूबलाइट आर बल्ब, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। No tubelight is a bulb, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, और दोनों ऑप्शंस हो गए। क्या ऐसा हो सकता है? मैं बोलूं पहला स्टेटमेंट ये कि भाई A and B are brothers, आप बोलोगे नहीं है, आप बोलोगे नहीं है, बिल्कुल गलत। मैं फिर दूसरा स्टेटमेंट चेंज करता हूं, अब मैं कहता हूं A and B are not brothers, A और बी भाई नहीं है। आप फिर बोलोगे कि नहीं, फिर तू गलत बोल रहा है। अब मैं बोलता हूं अच्छा बताओ कि मेरा पहला स्टेटमेंट सही है या दूसरा स्टेटमेंट। आप बोलते हो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। मैं बोलता हूं भाई तू गलत है। ऐसा कैसे हो सकता है? चलो मैं कल की बात बता रहा हूं, तुम गेस करो कि कल मैं नहाऊंगा या नहीं नहाऊंगा। ठंड ज्यादा हुई या कम हुई, मैं जरूर नहाता हूं, ये तो चलो मेरी बात है, तुम्हारी बात कर लेते हैं। देखो मैं नहा भी सकता हूं, मैं नहीं भी नहा सकता हूं, ठीक है। यहां आइदर और आएगा, आइदर और, दोनों ही गलत नहीं हो सकता, ठीक है। अब मैंने कॉइन्स उछाला, मैं बोलूंगा हेड आएगा, आप बोलोगे गलत है। मैं बोलूंगा टेल आएगा, तुम बोलोगे फिर गलत है। अरे कैसी बात कर रहा है, दो में से कोई एक स्टेटमेंट तो मेरा सही होगा ही होगा। तो कभी भी अगर दोनों ही इस टाइप का आ जाए, हमें इनके बारे में नहीं पता, तो आइदर और और, आइदर कंक्लूजन वन और कंक्लूजन टू फॉलोज आएगा। ध्यान रखना है यहां पे, यही चीजें आपको समझनी है, आइदर और का कॉन्सेप्ट, ठीक है। आइदर और कब आएगा? जब क्वेश्चन में दो चीज के बीच में, अब देखो यहां पे ना हमें बल्ब का एलईडी के साथ दे रखा है, एलईडी के का ट्यूबलाइट के दे रखा है, तो बल्ब और ट्यूबलाइट का एक्चुअली में हमें पता ही नहीं है कि इनके बीच में क्या रिश्ता है। तो पहले में इसने बोला है कि सम ट्यूबलाइट आर बल्ब, हमने बोल दिया गलत। फिर दूसरे में बोल दिया कि no tubelight is a bulb, हमने फिर बोल दिया गलत। लेकिन फिर याद आया नहीं यार, दोनों स्टेटमेंट से में से कोई एक स्टेटमेंट तो सही होगा, दोनों गलत थोड़ी ना हो सकता, इतना गधा तो कोई नहीं हो सकता, ठीक है। तो आइदर और यहां पे आएगा, ये समझ लेना, ठीक है। आइदर और का ये नहीं कि neither conclusion nor one follow कर दिया, इसमें आइदर और सही है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखो, टाइम क्या हो गया? हाँ हाँ, वीडियो की लेंथ कितनी हो गई? ओके, दो तीन क्वेश्चन और, क्योंकि हमारा पांव अब थोड़ा सा रेस्ट करने को बोल रहा है। स्टेटमेंट्स क्या है? ऑल लीडर्स आर पॉलिटिशियंस, जितने भी लीडर्स, जितने भी लीडर्स है ना वो पॉलिटिशियन है। All leaders are politician, all politician are eloquent. Eloquent होता है जो बहुत अच्छा बोलता है, वक्ता।
एलोक्वेंट में आप किन किन का एग्जांपल ले सकते हो? मोदी जी हो गए हमारे, या फिर एक संबीत पात्रा है बीजेपी में, वो बहुत अच्छा बोलते हैं। एक सुधांशु चतुर्वेदी है, क्या नाम है सुधांशु वो त्रिवेदी, वो बहुत अच्छा बोलते हैं। या फिर आप शाहरुख खान को ले लो, शाहरुख खान बहुत अच्छा बोलते हैं। आप जब इनको बोलते हुए सुनोगे ना, आपको मन करेगा बोलना। तो एलोक्वेंट आता है, ये SSC में भी आता है, ठीक है। जो अच्छा बोलता है वक्ता, अभिनव का भी ले सकते हो। All leaders are politician and all politician are eloquent. इसका मतलब ये हुआ कि सारे लीडर्स अच्छे बोलने वाले हैं, सारे लीडर्स अच्छे बोलते हैं, तभी वो लीडर्स है। तो ऑल लीडर्स आर एलोक्वेंट बिल्कुल सही है। ऑल पॉलिटिशियन आर लीडर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोला जाता है। सारे पॉलिटिशियन लीडर्स नहीं हो सकते, ठीक है। लीडर्स होता है जो लीड कर रहा होता है, ठीक है, जो लीड कर रहा होता है। हम लोग नेता को जरूर लीडर्स बोलते हैं, लेकिन नेता को पॉलिटिशियन बोलना चाहिए, लीडर्स नहीं। लीडर्स हो गए जैसे कि हमारा, मान लो मैं डबल ए हूं, ठीक है, मेरे अंडर बहुत सारे ऑडिटर, सीनियर ऑडिटर्स है, तो मैं उनका लीडर हूं, मैं जो लीड कर रहा हूं अपने एक सेक्शन को, ठीक है, तो मैं लीडर हूं, ठीक है, मैं नेता नहीं हूं लेकिन मैं लीडर हूं। तो सारे पॉलिटिशियन, अब सुधांशु त्रिवेदी या फिर संबीत पात्रा लीडर्स नहीं है, अपने मोहल्ले के हो सकते हैं ये, अपने इलाके के, लेकिन एज अ कंट्री देखोगे तो ये लीडर्स नहीं है, मोदी जी हैं इनके लीडर्स, ठीक है। इसलिए देखा होगा कि हर विपक्ष हो अपना एक लीडर चुनता है। सेम है सत्ताधारी पार्टी भी एक लीडर चुनती है, तो सत्ताधारी वाला जो होता है वो तो प्रधानमंत्री बन जाता है लीडर, ठीक है। तो इसमें पहला स्टेटमेंट होगा सिर्फ, only conclusion one follows. Question number बारहवां देखो, पंद्रह कर लेते हैं फिर हम थोड़े ब्रेक पे जाएंगे। स्टेटमेंट क्या है? सम वॉचेस आर मशीन्स, कुछ वॉच मशीन है, ओके है। Some watches are machines, some machines are hands. Again देखो इन दोनों के बीच में हमें कोई रिश्ता नहीं है, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। आगे देखो, few hands are watches, few hands are watches. अब देखो ये ना थोड़े से बच्चा बनाने की कोशिश करते हैं, बोलते अच्छा ठीक है, कुछ हैंड्स तो फ्यू हो सकते हैं ना भाई, कुछ थोड़े से, लेकिन तुम्हें अटल रहना है, नहीं मतलब नहीं, नहीं हो सकता भाई। फिर उन्होंने बोल दिया नो हैंड इज वॉच, आप फिर बोलोगे गलत, लेकिन अरे इसमें से कुछ तो सही होगा, कुछ तो सही होगा। फ्यू का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि ज्यादा ही होना चाहिए, फ्यू मतलब सम, फ्यू को सम की तरह ट्रीट करना, तो आइदर और आएगा यहां पे, ठीक है। देखो कुछ हैंड वॉचेस हो भी सकते हैं या फिर बिल्कुल भी हैंड वॉचेस नहीं होगा, ठीक है, इन्हीं दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट सही होगा। ये अगेन एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, तो कभी भी कॉन्ट्राडिक्ट वाले आए तो आपने क्या करना है, आइदर और लगा देना है, आइदर और। ओके, आई होप क्लियर होगा।
क्वेश्चन नंबर तेरहवां देखो, कुछ मिरर्स कॉम्स है, ठीक है, कुछ मिरर्स कॉम्स है और कुछ कॉम्स स्टूल्स है। तो अब सिंपल देखो, कुछ स्टूल्स मशीन्स हो भी सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं। तो अगर दोनों ही स्टेटमेंट आ गए तो आइदर और, अगर कोई एक आता है तो गलत। जैसे पहला ही देख लो क्या है, all stools are either mirror और कॉम्स, ये भी गलत है। सारे स्टूल्स आइदर कॉम्स होंगे या मिरर्स होंगे, कहां बोल रहा है देख लो, इसमें बाहर है तो ये बिल्कुल गलत है। सम स्टूल्स आर कॉम्स, हाँ ये सही है। देखो कुछ कॉम्स स्टूल्स है तो कुछ स्टूल्स तो कॉम्स होंगे ही होंगे ना, तो only conclusion two follows, only conclusion two follows. All chairs are expensive, जितने भी चेयर्स हैं ये सब एक्सपेंसिव है। ये चेयर्स थे और ये सारे क्या है, एक्सपेंसिव है। एंड ऑल एक्सपेंसिव, जितने भी एक्सपेंसिव चीजें हैं ना वो यूनिक है। अरे अपने आप में महंगा है तो यूनिक है भैया, वो यूनिक क्यों है? क्योंकि वो महंगा है। तो ये हमने बना दिया। अब देखो ऑल चेयर्स आर यूनिक, ये भी ठीक है बिल्कुल, चेयर महंगा है और महंगे चीजें यूनिक होती है तो चेयर यूनिक हुआ। ऑल यूनिक आर एक्सपेंसिव, आहा आहा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये देखो ये सब चीजें, हर यूनिक चीजें महंगी नहीं होती। आप मेरा MATHS का कोर्स ही ले लो, यूनिक है वो अपने आप में। ऐसा कहीं नहीं मिलेगा आपको कि आपको क्लास वर्क करवाया जाता है ditto same copy, class work की बिल्कुल डिक्टो कॉपी आपको होमवर्क दिया जाता है। पहले दस क्वेश्चन अगर क्लास वर्क में किसी एक टाइप का है ना, तो होमवर्क में भी आपको उसी दस टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे, अलग नहीं। और फिर उनका सॉल्यूशन आपको यूट्यूब पे मिलेगा। तो फ्री वाले बच्चे भी पढ़ रहे हैं, पेड वाले भी पढ़ रहे हैं, तो ये यूनिक हुआ ना, लेकिन महंगा नहीं है ये। सम डांसर्स आर स्टूडेंट्स, ये है डांसर्स और ये क्या है, students. And some students are singer. अब देखो इन दोनों के बीच में कोई रिश्ता नहीं पता हमें, तो ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो सम सिंगर्स आर डांसर्स गलत, नो सिंगर इज डांसर ये भी गलत। और मैंने बोला ना कि अगर दोनों ही आ जाए आइदर और, ठीक है, आइदर और, आइदर कंक्लूजन वन और टू फॉलोज, इनमें से कोई एक तो सही होगा ही होगा।
तो यहां तक के बाद अभी मैं थोड़ा ब्रेक लेता हूं। अगर आप लोग क्लासेस देख रहे हो और यहां तक पहुंचे हो तो पसंद आ रही होगी, पसंद आ रही है ना, अभी लाइक करके ना थोड़ा सा बोलो, और अगला चैप्टर किस पे चाहिए ना वो बताओ मुझे, नेक्स्ट चैप्टर कौन सा चाहिए, ठीक है। अभी तक हालांकि मैंने स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन का ही जो बचा हुआ पार्ट है वो करेंगे हम, जो निष्कर्ष जो निकालते हैं। बाकी आप Reasoning के और कौन कौन से टॉपिक्स चाहते हो नीचे कमेंट करो, फिर आगे की वीडियो देखना। थैंक यू सो मच, मैं थोड़ी देर में आता हूं। क्वेश्चन नंबर 16 देखो क्या है, स्टेटमेंट दे रखा है all vans are cat, all jeeps are cats. Conclusion दे रखा है ऑल वैन इज जीप और सम जीप्स आर वैन. तो कैसे करोगे देखो, ऑल वैन्स आर कैट मतलब ये क्या है, ये वैन है, जितने भी वैन है वो कैट तो है ही, और जितने भी जीप है वो भी कैट है। ओके, तो मैं जीप को यहां बिठा सकता हूं, ये क्या है, ये जीप है। ओके, तो इसको आप ऐसे बना सकते हो, ये वैन, ये जीप और ये दोनों ही कैट के अंदर है। जब तक जब तक बोला ना जाए इन दोनों को मैच करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको पहले ही बता रखा है, फालतू दिमाग बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, आपको उतना ही करना है जितना क्वेश्चन में कह रहा है। अब आगे देखो, all van is jeep, all van is jeep, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, वैन और जीप में तो कोई रिश्ता ही नहीं दिख रहा मुझे, तो ये ऐसा कहीं नहीं कह रहा, तो ये गलत है। Some jeeps are van, some jeeps are van, ये भी गलत है। अब सोचो कि क्या आइदर और और आएगा यहां पे, क्या आइदर और आएगा? नहीं, आइदर और नहीं आएगा, क्योंकि देखो इसमें ना कहीं पे भी नो वाला स्टेटमेंट नहीं है। ये कह रहा है कि या तो सारे जीप ही वैन है या फिर कुछ वैन जीप है। अरे एक और चीज रह जाता है, तीसरा स्टेटमेंट क्या है? तीसरा स्टेटमेंट, तीसरा स्टेटमेंट है कि एक भी वैन जीप नहीं है, ये भी तो पॉसिबिलिटीज है ना। तो इसका आंसर आएगा नाइदर कंक्लूजन वन नॉर कंक्लूजन टू, एक भी फॉलो नहीं हो रहा है, ध्यान रखना इसमें से दोनों में से कोई भी फॉलो नहीं हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां देखो क्या है, some bed sheets are towel, कुछ बेड सीट टॉवल है, ओके, कुछ चादरें तौलिया है, और सम टॉवल्स जो है ना वो पिलो है। मैंने आपको बताया है जबरदस्ती मैच नहीं करना जब तक बोले ना। अब देखो क्या दे रखा है, some pillow are bed sheet, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। No pillow is bed sheet, ऐसा भी कहीं नहीं कह रहा। लेकिन देखोगे, अब अगेन देखो पिछले वाले स्टेटमेंट और इस वाले स्टेटमेंट में देखो, आपको पता चलेगा ये हो भी सकता है। ये कह रहा है कि some pillow are bed sheet, some में ऑलरेडी ऑल इंक्लूड रहता है, ध्यान रखना सम का मतलब ऑल समझो।
मतलब आप मान सकते हो कि अगर सम है तो ऑल तो होगा ही होगा। तो अब तुम यहां देखोगे कि या तो कुछ पिलो बेडशीट होंगे या फिर नहीं होंगे, यही तो दो स्टेटमेंट है ना, यही दो स्टेटमेंट है, यही दो स्टेटमेंट है। सम का मतलब कोई डिफाइन नहीं है कि एक या दो, ऑल भी हो सकता है, ध्यान रखना, ठीक है, ऑल भी हो सकता है। तो यहां पे आइदर और आएगा, क्या आएगा? आइदर कंक्लूजन वन और कंक्लूजन टू, ध्यान रखना यहां पे, क्योंकि नो था इसीलिए। अगर नो और सम हो, नो और सम हो, ध्यान रखना, अगर सेम स्टेटमेंट में एक जगह सम हो या एक जगह नो हो तो आइदर और आएगा, लेकिन अगर सम की जगह ऑल आ जाए तो नहीं आएगा आइदर और, ध्यान रखना। सम में ऑल इंक्लूड है लेकिन ऑल में सम इंक्लूड नहीं है, ओके, ये चीज ध्यान रखना। कंफ्यूज हो गए ना? होता है, होता है। All executives are humble people, ये तो सबको पता है, जितने भी अधिकारी होते हैं वो सब हम्बल होते हैं। मुझे ही देख लो, जितने भी एग्जीक्यूटिव है ये हम्बल होते हैं, ओके, ठीक है। एग्जीक्यूटिव को हम्बल होना पड़ेगा वरना वो काम कैसे निकल निकालेगा, फिर ऑप्शन नहीं रहता ना। And all humble people are rich, अरे हाय ये गलत बोल दिया इसने, ये बिलो दी बेल्ट है। All humble people are rich जरूरी नहीं है, मुझे भी, मुझे ही देख लो, सारे हम्बल लोग अमीर है, ये ऐसा इन्होंने कहा है, ओके। तो हम्बलनेस मतलब ये ये वो वाला रिच है, मतलब होता ना हम्बलनेस वाली रिचनेस है, ठीक है। तो जितने भी एग्जीक्यूटिव है वो हम्बल है और सारे ही हम्बल क्या है, अमीर है। अब देखो all executive are rich, obvious ही बात है, एग्जीक्यूटिव है तो हम्बल है, हम्बल है तो रिच है, तो एग्जीक्यूटिव रिच तो होगा ही ना। All humble people, all humble people are executive, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, जरूरी थोड़ी ना है कि हम्बलनेस तभी आए जब वो एग्जीक्यूटिव हो। सेकंड ऑप्शन गलत है, तो only conclusion one follows, option number A. Question number 19 देखो, सम रोड्स आर मेट्रोज, कुछ रोड मेट्रो है, some road are metros and some metros are cars, ठीक है, यहां शॉर्ट फॉर्म यूज करो, some roads are metros and some metros are cars. आगे देखो, all cars are either road और मेट्रोज। अरे ऐसा किसने बोल दिया यार कि जितने भी कार है या तो मेट्रो होंगे या फिर रोड होंगे, देख तो रहो ये कुछ भी नहीं है, अलग है, ये डायग्राम से पता चल जाएगा ये तो अलग है, कहां है, मैच तो कर ही नहीं रहा, तो गलत हो गया। दूसरा, सम कार आर मेट्रो, हाँ ये सही है, अगर सम मेट्रो आर कार है तो ध्यान रखना सम मेट्रो आर कार बोल दूं या फिर सम कार आर मेट्रोज बोल दूं, दोनों सेम है, ओके। तो only conclusion two follows, option number C, nineteenth का सी। बीसवां देखो, क्या है? No table is lion. Statement क्या दे रखा है? नो टेबल इज लॉयन, कोई भी टेबल लॉयन नहीं है। ये टेबल है और ये लॉयन है। And all lions are bells. देखो ये मैच भी कर सकता है, ये इत-, ऊपर से भी आ सकता है, ये आधे भी, भी आ सकता है, लेकिन अपने को दूर रखना है। जो चीज नहीं बोला है उसको मत करो, ठीक है। अब आगे देखो, नो बेल इज टेबल, कोई बेल टेबल नहीं है। डायग्राम भले ही हमने ऐसा बनाया, लेकिन हम डायग्राम अगर मान लो हम डायग्राम इसको ऐसे बना देते तो क्या गलत हो जाता? या फिर अगर हम डायग्राम इसको ऐसे बना देते तो गलत हो जाता क्या? बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता। तो नो बेल्स इज टेबल बिल्कुल गलत है, नो बेल इज टेबल बिल्कुल गलत है, हो भी सकता है। Some bells are lion, some bells are lion, ये बिल्कुल ठीक है। देखो कैसे, अगर ऑल, अगर ऑल लायन बेल है तो कुछ बेल तो लॉयन होगा ही ना, ऑब्वियस है। तो only conclusion 2 follows. Question number 21 देखो क्या है, ऑल प्लांट्स आर फ्लावर, जितने भी प्लांट्स है सब फ्लावर है, ऑल प्लांट्स फ्लावर है। नो फ्लावर इज ब्लू, कोई भी फ्लावर ब्लू नहीं है। इसका सिंपल मतलब है कि कोई प्लांट भी ब्लू नहीं हो सकता। सम प्लांट्स आर ब्लू गलत, कोई प्लांट्स ब्लू नहीं होगा। Those plants that are not flower, those plants that are not flowers are blue. सोचो क्या लगता है, सोचो ऐसे प्लांट्स जो फ्लावर नहीं है वो ब्लू होंगे। आपको लगता है हाँ हो सकता है, अरे नहीं होगा गधे। क्यों नहीं होगा बताओ? क्योंकि साफ-साफ कह रहा है कि ऑल प्लांट्स आर फ्लावर, सारे प्लांट्स ही फ्लावर है, तो दोज प्लांट्स आए कहां से जो फ्लावर नहीं है? तो ऐसा तो कोई स्टेटमेंट है ही नहीं। नाइदर कंक्लूजन 1 नॉर कंक्लूजन 2, ध्यान रखना। ऐसा कहीं नहीं बोला दोज प्लांट्स, अरे कौन से प्लांट्स, सारे प्लांट तो फ्लावर है ना। इस स्टेटमेंट से बाहर नहीं जाना, अपना दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना, हमेशा ध्यान रखना तुम्हारे पास बुद्धि कम है, सीखोगे धीरे धीरे बढ़ेगा, इसलिए अपना फालतू यूज नहीं करना, जितना सिखाया जा रहा है उतना करो। स्टेटमेंट देखो क्या है, सम बॉक्सेस आर डॉल्स, कुछ बॉक्सेस क्या है, डॉल्स है। Some boxes are dolls.
Some boxes are dolls, all dolls are pens, ठीक है, ऑल डॉल्स आर पेन्स, हमने फिगर बना दिया। सम बॉक्सेस आर पेन्स, बिल्कुल सही, देख लो कुछ बॉक्सेस पेन है, है बिल्कुल है, आप इसको काट नहीं सकते। सम पेन्स आर बॉक्सेस, ये भी बिल्कुल सही है, बात वही हो गया, अगर सम बॉक्सेस पेन है तो सम पेन बॉक्स होगा। Some pens are doll, some pens are doll, ये भी सही है, बिल्कुल ये भी सही है। देखो कुछ पेन, ये वाले जो पेन है वो डॉल है। ऑल पेन्स आर डॉल, ना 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 ना, ऑल पेन डॉल नहीं है, देखो ये वाले तो नहीं है, इधर वाले जो है ये तो डॉल नहीं है। तो only conclusion 1 2 3, option number B, दिख रहा है ना ये ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 23वां, ऑल रूलर्स आर मशीन्स, जितने भी रूलर्स होते हैं ना ये सब मशीन है, ये रूलर्स हैं और ये क्या है, ये सारे मशीन्स है। Some machines are costly item, some machines are costly. अब आप सोचोगे सर ये यहीं से क्यों बनाया, यहां से क्यों नहीं बनाया? बिल्कुल बना सकते हो, तुम बना सकते हो, तुम चाहो तो ये कॉस्टली को ऐसे भी बना सकते हो, तुम चाहो तो इस कॉस्टली को ऐसे भी बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो, लेकिन हम हमेशा कम से कम रखते हैं, कम से कम, ठीक है, ताकि स्टेटमेंट बने ही ना बने, सिंपल। अब देखो some rulers are costly item, कुछ रूलर कॉस्टली है, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, अभी तक तो नहीं कह रहा। Some costly items are machines, हाँ ये तो है, सम मशीन कॉस्टली आइटम है तो सम कॉस्टली मशीन तो होगा ही होगा, ओके, वाइसे वर्सा सही रहता है सम वाले केस में। All costly item are machines, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, सारे कॉस्टली आइटम मशीन कहां है, दिख ही नहीं रहा, देख लो। सिर्फ इस फिगर को देख के जो बन रहा है आपके दिमाग में उसी को मानो, बाकी दो फिगर को उतना दिमाग नहीं देना, सिर्फ आइदर और में कभी कभी यूज होगा वो। तो only कंक्लूजन 2 फॉलोज, ये रहा ऑप्शन नंबर सी। ऐसे 80 क्वेश्चंस है, 56 क्वेश्चंस और करने वाले हैं हम लोग, फिर कुछ नहीं बचेगा, फिर कुछ नहीं बचेगा। आप चाहो तो बुक भी मत आ, मतलब से सॉल्व मत करना, बुक तो खरीद ही लिया होगा, बहुत चैप्टर है, हर चैप्टर में बुक तो चाहिए आपको, लेकिन इस चैप्टर के लिए जरूरी नहीं है इतना फॉलो करना। ऐसे ही मैं ना स्टेटमेंट और कंक्लूजन लेके आऊंगा, ये तो स्टे, मतलब स्टेटमेंट एंड एजम्पशंस वगैरह जो होता है ना वो लेके आऊंगा, और वो और ज्यादा क्लियर क्लियर हो जाएगा, कभी गलत नहीं कर पाओगे। मेंस वगैरह में बहुत क्वेश्चंस आते हैं ये। सम कार्स आर व्हीकल, कुछ कार व्हीकल है, देखो ये कार है, ये व्हीकल है। Some cars are vehicle, no vehicle is four four wheeler.
ठीक है, कोई भी व्हीकल फोर व्हीलर नहीं है, मैंने इसलिए रॉड खींच दिया बीच में। आप आगे देखो, no car is a four wheeler, ऐसा कहीं नहीं कह रहा भैया, ये हो भी सकता है ना। अब जैसे ये ऐसे भी तो बना सकते थे हम, ऐसे भी तो बना सकते थे हम, ये तो हमारे ऊपर है, हमने नहीं बनाया, हमारी अच्छा ही है ये। All four wheeler are cars, ऐसा भी कहीं नहीं कह रहा। सम व्हीकल आर कार्स, हाँ ये है, देखो अगर सम कार व्हीकल है तो सम व्हीकल भी कार होगा ही होगा, ये वाइसे वर्सा वाला है, तो ओनली कंक्लूजन थ्री फॉलोज, ये रहा option number C. Question number 25, देखो क्या है, सम मोबाइल्स आर इंस्ट्रूमेंट्स, कुछ मोबाइल इंस्ट्रूमेंट है और जितने भी इंस्ट्रूमेंट है वो हैवी आइटम है। ठीक है, अब देखो इसको देखते हुए some mobile are heavy items, बिल्कुल सही। देखो ये वाले जो है, ये वाला ये हैवी आइटम है। No mobile is heavy item, ये बिल्कुल गलत है। Some heavy items are instrument, ये भी सही है, अगर ऑल है तो सम तो होगा ही। तो one and three, one and three, option number D, twenty fifth का डी। इसका हिंदी मत पढ़ने लग जाना बच्चे, फिर एक एक सर डाउट करते रहते हैं। एक ने एक बार पूछा था सर इसमें लिखा हुआ है को, कोई कौवा पक्षी नहीं है, बट कौवा तो है सर, बड़ी गलत नहीं दे रखा मैंने, अरे गधों, उसी को तो स्टेटमेंट और एजम्पशन कहते हैं ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसका यूज कब होगा, जब आप एक बार आपकी जॉब वॉब लगती है ना, तो जब आप फाइल्स पढ़ रहे होते हो ना, फाइल्स पढ़ के ना आपको एज्यूम करना होता है। जैसे हम लोग ऑडिट पे जाते हैं ना, तो हमें कोई भी डॉक्यूमेंट्स अगर पूरा ना मिले तो हमें एज्यूम करना पड़ता है कि क्या क्या हो सकता है। अगर कोई प्रोजेक्ट आया है, वो प्रोजेक्ट किसी ने नहीं बनाया है, किसी डिपार्टमेंट ने इसमें गबन कर लिया है, तो क्या क्या उसके चक्कर में परेशानी हुई लोगों को, सरकार को कैसे नुकसान हुआ, तो वो एज्यूम आपको खुद से करना होगा। तो ये सब चीजें एक्चुअली में यूज होता है लाइफ में, ये सिर्फ Reasoning नहीं है, Reasoning और Maths प्रैक्टिकली यूज होता है। नो क्राउ इज बर्ड, कोई क्राउ बर्ड नहीं है, ये क्राउ ये bird. All birds are animal, जितने भी बर्ड्स है ये क्या है, ये एनिमल है। क्लियर? अब देखो सम एनिमल आर क्राउ, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। सम एनिमल आर बर्ड्स, ये तो है, देखो सम एनिमल आर बर्ड तो है ही है। नो एनिमल इज क्राउ, अब देखो ऐसा भी कहीं नहीं कह रहा कि नो एनिमल इज क्राउ, तो इसका आंसर पता क्या हो सकता है, ऑप्शन टू and either one और थ्री, ठीक है, ये इसका होगा क्योंकि इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, या तो सम है यहां पे नो है, देख रहे हो सेम है, तो ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो अब देखते हैं option, only conclusion one and two follows नहीं, नन ऑफ द कंक्लूजन ये बिल्कुल गलत है, only conclusion थ्री फॉलोज नहीं, ये देखो आइदर कंक्लूजन, देखो conclusion two and either one and three, either one और थ्री, देख रहे हो जैसा हमने कहा बिल्कुल वही ऑप्शन दे रखा है, और ये मैंने ऑप्शन देखने से पहले बता दिया था आपको, ठीक है, ये इसका आंसर है। तो ऐसे भी होते हैं, तो थोड़ा दिमाग लगाना है आपको। आज के अस्सी क्वेश्चंस के बाद ना मेरी गारंटी है सिलॉक्स कभी गलत नहीं कर, कर पाओगे किसी भी एग्जाम में। सम स्टूडेंट्स आर प्लेयर, कुछ स्टूडेंट प्लेयर है। सम प्लेयर्स आर एथलीट्स, कुछ प्लेयर क्या है, एथलीट्स है, ओके है। Now some students are athletes, ऐसा कहीं देख रहा हो, देखो स्टूडेंट ये रहा, एथलीट ये रहा, ये तो नहीं हो सकता। सम प्लेयर्स आर स्टूडेंट्स, ये बिल्कुल सही है। No student is athlete, again देखो मैंने दोनों जगह कट तो कर दिया, लेकिन इन दोनों में से कोई ना कोई तो होगा। अगेन वही answer, two and either one and three, only conclusion two and either conclusion one और थ्री, सेम सेम क्वेश्चन, देख रहे हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, जितने भी पॉन्ड्स हैं ना ये सब पुल्स है, ऑल पॉन्ड्स आर पुल्स। देखो ये पॉन्ड है और ये क्या है, ये सब पूल है, okay, all ponds are pools. ये देखो पॉन्ड मतलब भी तालाब होता है और पूल्स मतलब भी, पूल्स भी जो होता है ना वो भी तालाब ही होता है। सम वेल्स आर पॉन्ड्स, कुछ वेल जो है ना वो पॉन्ड है, इसको वेल्स बना लेते हैं। सम वेल्स आर पॉन्ड्स, इसको चाहो तो तुम इधर भी बना सकते थे, कोई वो नहीं है। अब आगे देखो, some ponds are not wells, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, हमेशा ध्यान रखना। अगर मैं बोलूं कि सम ए आर बी, इसका मतलब यह नहीं है कि some A are not B, all भी हो सकता है वो, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना सम ए आर बी का मतलब यह नहीं होता कि some A are not B. मैं अगर बोलूं कि मेरा आधा, मेरा कुछ हिस्सा तुम्हारा है, इसका बिल्कुल मतलब यह नहीं हुआ कि कुछ हिस्सा मेरा तुम्हारा नहीं है।
ठीक है, ये चीज ध्यान रखना हमेशा। इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ऐसे कि अगर मैं, मैं कहूं कि यार थोड़ा सा तू ले सकता है, तो इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि थोड़ा सा मैं नहीं ले सकता, मैं पूरा भी ले सकता हूं। मैंने बोला ना सम में ऑल ऑलरेडी इंक्लूड रहता है, ये चीजें ध्यान रखनी है आपको। तो some ponds are not wells, some ponds are not well गलत हो गया। सम वेल्स आर पॉन्ड, ये बिल्कुल सही है। All pools are, all pools are, ये ना पूल्स आर वेल्स, ये गलत है। Only conclusion टू फॉलोज, ठीक है। अच्छी बात यह है कि इन्होंने कहीं पे भी वन दिया भी नहीं है, मतलब वन एंड टू दिया भी नहीं है, वरना बच्चे जहां वन और टू होते हैं वो टिक कर देते हैं, ऐसा नहीं करना, ओके। ये नई चीज सीखने वाली थी इसमें आपको। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, मैंने इसीलिए इतने क्वेश्चंस लिए हैं ना, हर कंसेप्ट कवर हो जाएगा, हर कंसेप्ट कवर हो जाएगा। ऑल नाइफ्स आर इंस्ट्रूमेंट, जितने भी नाइफ्स होते हैं वो इंस्ट्रूमेंट है। ऑल नाइफ्स यानी जितने भी चाकू है वो एक मशीन है, उपकरण है। और some cutters are knives, some cutters are knives, okay. ये कटर्स, ये नाइफ्स, ये इंस्ट्रूमेंट। अब इससे तुम क्या क्या कह सकते हो कि सम कटर इंस्ट्रूमेंट है, है ही है। इसको अंदर बनाओ या बाहर बनाओ, सम कटर इंस्ट्रूमेंट होगा ही होगा। तो सम कटर आर इंस्ट्रूमेंट, ये बिल्कुल ठीक है। ऑल नाइफ्स आर कटर, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। Some knives are not instrument, some knives are not instrument, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि देखो सारे नाइफ्स इंस्ट्रूमेंट है ना, लेकिन साफ साफ कह रहा है कि ऑल नाइफ्स आर इंस्ट्रूमेंट, तो some knives are not instrument, ये कौन से नाइफ्स है? इससे बाहर नहीं जाना, स्टेटमेंट से बाहर नहीं जाना, ठीक है, स्टेटमेंट ही दुनिया है। अरे ये रहा, only conclusion one follows, option number D. Question number तीसवां देखो, सम रोड्स आर स्ट्रीट, कुछ रोड स्ट्रीट्स होते हैं, ठीक है। Some roads are streets, some streets are lanes, कुछ सड़कें सड़कें हैं, देख रहे हो, ये गूगल ट्रांसलेट कर देता है, गली कह लो इसको, कुछ सड़कें गली है और कुछ गली, अच्छा इन्होंने लेन्स को गली कह रखा है। Some streets are lanes, English में ही देखते हैं तो some roads are street, some streets are lanes, no road is lane, no road is lane, देख रहे हो, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। नो दे दिया और सम दे दिया तो आइदर और आ जाएगा, ध्यान रखना। जैसे यहां पे देखो सम लेन्स आर रोड भी दे रखा है, ये भी गलत होगा, लेकिन इसमें आइदर और आ जाएगा। ऑल स्ट्रीट आर लेन्स, ये गलत है, तो आइदर वन और थ्री, आइदर वन और थ्री, आइदर वन और थ्री, ठीक है, ये इसका आंसर है।
क्वेश्चन नंबर इकतीसवां देखो। वैसे ये वीडियो मुझे पहले लग रही थी चार घंटे के करीब जाएगी, बट अब लग रही है मुझे थ्री आवर्स में फिनिश हो जाएगी अस्सी questions. Some quadrilateral are squares, actually मैं नब्बे question. Some quadrilaterals are square, कुछ क्वाड्रिलेटरल स्क्वायर है। ऑल स्क्वायर आर रोम्बस, ठीक है, ये तो सिंपल मैथ का फंडामेंटल है। नो क्वाड्रिलेटरल इज रोम्बस, गलत है भैया, कुछ क्वाड्रिलेटरल तो रोम्बस होंगे ही। ऑल रोम्बस आर स्क्वायर्स, ये भी बिल्कुल गलत है, सारे रोम्बस स्क्वायर्स नहीं होते, हाँ, लेकिन all squares are rhombus according to figure बोल रहा हूं मैं, हालांकि फिगर MATHS एक ही है। सम क्वाड्रिलेटरल आर रोम्बस, कुछ क्वाड्रिलेटरल रोम्बस है, बिल्कुल ठीक है। तो कौन सा फॉलो कर रहा है? वन टू तो नहीं फॉलो कर रहा, सिर्फ थ्री फॉलो कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी। बत्तीसवां देखो, कुछ कारपेंटर्स टेक्नीशियन है, some carpenters are technician, all technicians are mechanics, all technique all technicians are mechanics, ठीक है, ये फिगर बना दिया हमने। अब देखो, सम कारपेंटर आर मैकेनिक्स, बिल्कुल ठीक है, सम कारपेंटर मैकेनिक्स तो है ही ना, फिगर देख के बताना है। Some mechanics are techniques, some mechanics are technician, ये भी सही है, कुछ मैकेनिक टेक्नीशियन है। और जितने भी कारपेंटर्स है वो मैकेनिक्स भी है, जितने भी कारपेंटर है वो मैकेनिक्स भी है, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। फिगर देखो, फिगर में पता चलेगा। ऑल कारपेंटर और मैकेनिक्स का मतलब है ये फिगर बनना चाहिए, सम मैकेनिक आर टेक्नीशियन का मतलब ये होना चाहिए, सम कारपेंटर और मैकेनिक्स का मतलब ये होना चाहिए। तो देख रहे हो ये और ये तो दिख रहा है, लेकिन ये नहीं दिख रहा कहीं पे भी, तो ये नहीं हो सकता। तो only conclusion one and two follows, option number C, बत्तीसवें का। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखो, स्टेटमेंट क्या है? सम टीचर्स आर फिलोसोफर, कुछ टीचर्स जो होते हैं वो फिलोसोफर होते हैं, ठीक है, some teachers are philosopher and some philosopher are writers. कुछ टीचर फिलोसोफर है, कुछ फिलोसोफर राइटर्स है। सम राइटर्स आर टीचर्स, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। सम राइटर्स आर टीचर्स के लिए ना ये वाला फिगर बनना चाहिए, बट देखो टीचर और राइटर तो यहां पे ऐसे ऐसे फिगर बन रहा है। फिर क्या है, no writer is a teacher, no writer is a teacher, ये भी गलत है, ऐसा भी कहीं नहीं खींचा हुआ है, ये हमने खींच रखा है, लेकिन हम ना भी खींचे तो क्या फर्क पड़ता है, ये इधर भी तो बना सकते थे। तो इसमें आएगा आइदर और, दोनों में से कोई एक तो सही होगा, या तो सम होगा या नन होगा, तो आइदर वन और टू फॉलोज।
थर्टी फोर्थ क्वेश्चन क्या है? Thirty fourth question, all teachers are painters. जितने भी टीचर्स हैं ना वो क्या है? पेंटर। और सम पेंटर आर रिच, कुछ पेंटर रिच भी है। ये हमने फिगर बना दिया। अब देखो, all painters are teacher, all painters are teacher के लिए ये बनना चाहिए, पी नीचे टी ऊपर। क्या ऐसा बन रहा है? नहीं बन रहा, तो पहला वाला गलत है। दूसरा वाला, some rich are not painters. देखो मैंने अभी बोला था सम ए आर बी का मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि some B are not A, तो जहां पे भी नॉट आ जाए वो तो ऐसे ही नहीं होगा, तो नाइदर वन नॉट टू, ठीक है, neither one nor two. Question number thirty fifth देखो क्या है, ऑल ह्यूमंस आर पेरेंट्स। जितने भी ह्यूमन है वो क्या है? वो पेरेंट्स है, और जितने भी पेरेंट्स है ना वो सब टीचर है, ठीक है। अब क्या है, सम टीचर्स आर पेरेंट्स, बिल्कुल ठीक है, कुछ टीचर तो पेरेंट है ही। सम टीचर्स आर ह्यूमंस, ये भी ठीक है, बोथ फॉलोज। थर्टी फिफ्थ का A. All squirrels are lizards, जितने भी स्क्वेरल्स होते हैं ना वो लिजर्ड्स है, ये दे रखा है इन्होंने, all squirrels are lizards and all lizards are goose, ये इन्होंने दे रखा है। अब देखो क्या पूछा है, some squirrels are not goose, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, ऑल स्क्वेरल्स आर गूज है भाई साहब, तो सम कैसे नॉट हो सकता है। Some lizards are squirrels, some lizard are squirrels, बिल्कुल ठीक है, कुछ लिजर्ड तो स्क्वेरल्स है ही ना। देखो ये ऊपर वाला फिगर है और ये नीचे वाला है, तो ये वाले जो को छोड़ दिया जाए, ये सारे स्क्वेरल जो है ये लिजर्ड्स तो है ही ना, तो सम लिजर्ड्स आर स्क्वेरल, बिल्कुल ठीक है। सम गूज आर स्क्वेरल्स, बिल्कुल ठीक है। हमेशा ध्यान रखना है इस चीज को कि अगर इसका तो क्या आ जाएगा ऑप्शन टू एंड थ्री, इसका आ जाएगा ओनली टू एंड थ्री। कभी भी जैसे ये देखो, ये ए है, ये बी है, ठीक है, इसका दे रखा है इन्होंने ऑल ए आर बी, ये दे रखा है ऑल ए आर बी, तो हम अपने आप कह सकते हैं कि सम बी आर ए, कुछ भी तो ए है ही ना, क्योंकि जो ए है वो ऑलरेडी बी है।
37 क्या है? जितने भी ड्रम्स है वो स्टिक्स है। All drums are sticks, all drums are sticks. इसका मतलब यह हुआ कि सम स्टिक्स आर ड्रम तो होगा ही होगा, सम स्टिक्स आर ड्रम होगा ही होगा, सम स्टिक आर ड्रम्स ये होगा ही होगा। मैंने अभी केस बता दिया आपको। Some drums are boxes, some drum, some drums are boxes, कुछ ड्रम्स जो है ना वो बॉक्सेस भी है। तो अब देखते हैं statement, some boxes are sticks, ये भी सही है बिल्कुल, कुछ बॉक्सेस तो स्टिक है ही ना, देख रहे हो ये दोनों में कॉमन है ना। सम स्टिक्स आर ड्रम होगा ही होगा, ऑल स्टिक्स आर ड्रम्स ये नहीं होगा। तो one and two, one and two, option number B, only conclusion one and two follows. 38 क्या है? All post cards are envelopes, जितने भी पोस्ट कार्ड है ना ये एनवेलप तो है ही है, और नो एनवेलप, कोई भी एनवेलप जो है वो पेपर नहीं है। ठीक है, हमने फिगर बनाने पे ध्यान देना है। अब देखो सम एनवेलप्स आर पोस्ट कार्ड, हाँ अगर ऑल पोस्ट कार्ड एनवेलप है तो रट लो इसको, सम एनवेलप आर पोस्ट कार्ड होगा ही होगा। No paper is envelope, no paper is envelope बिल्कुल ठीक है ये, अगर नो एनवेलप इज पेपर है तो नो पेपर इज एनवेलप भी सही है। नो इधर लगे या इधर लगे, मैं तेरा दुश्मन दुश्मन तू मेरा, समझे, दोनों म्यूचुअली है। अरे यार तीसरा क्या है? No post card is a paper, ठीक है अभी पेन नहीं चलेगा थोड़ी देर। No post card is a paper, कोई पोस्ट कार्ड पेपर नहीं है। देखो ये पोस्ट कार्ड था और ये पेपर था, नो पोस्ट कार्ड इज पेपर बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर एनवेलप ही पेपर नहीं हो सकता तो पोस्ट कार्ड कैसे होगा, तो ये भी सही है। तो इसमें all conclusion follow, all the conclusion 1 2 and 3 follows, option number D, 38 का डी लिख लो। ओके चलो फिर मैं थोड़ी देर में आता हूं, ओके इसको ठीक ठाक करके फिर हम दोबारा स्टार्ट करेंगे। चलो बाय। क्वेश्चन नंबर 39 देखो क्या है, ऑल ऑल्स आर पैरेट, जितने भी उल्लू है ना वो सभी तोते हैं, ठीक है। ऑल आउल्स आर, ये आउल्स है और ये क्या है, पैरेट है। All owls are parrot, some parrot are crows, some parrots are crow, crow बोलते हैं, आई थिंक क्राउ नहीं बोलते, क्रो बोलते हैं, ठीक है। सम पैरेट्स आर क्रोज, ठीक है, यानी कुछ जो तोते हैं वो क्या है, वो कौवा है। ध्यान रखना इसको इधर लेकर मत आना, हमेशा मिनिमम लेके चलना है। अब देखो कंक्लूजन में क्या क्या कह रहा है कि नो ऑल इज क्रो, ऐसा कहीं नहीं कह रहा।
क्योंकि ये फिगर हम चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं, अगर हम ये फिगर चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। ये तीनों ही कंडीशंस बनती है इसकी, ये तीनों ही कंडीशन बन सकती है कि नो भी हो सकता है, सम भी हो सकता है और ऑल भी हो सकता है, ध्यान रखना। तो ऑल पैरेट्स आर ऑल्स, ये भी गलत है, क्योंकि देखो ऑल ऑल्स आर पैरेट दे रखा है, ना कि ऑल पैरेट्स आर ऑल दे रखा है, ठीक है। देन है सम ऑल्स आर क्राउज, ये देखो एक्चुअली फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड में से कोई एक फॉलो करेगा, ना कि दोनों, ठीक है। ना ही दोनों गलत है ना ही दोनों सही है। अगर दोनों स्टेटमेंट आ जाए तो फिर आइदर आ जाएगा, आइदर और, आइदर वन और three follows, option number three. Question number thirty nine का थ्री आंसर लिख लेना। क्वेश्चन नंबर चालीसवां देखो क्या है, all fields are farm house, जितने भी फील्ड है ना सभी फार्म हाउस है, ठीक है। देखो जितने भी फील्ड है सभी क्या है, फार्म हाउस है, all fields are farm house, ठीक है। And some fields are gardens, some fields are gardens, clear है। सम बोला है इसीलिए हम यहां से लेके जा रहे हैं। अब देखो some farm house are fields, some farm house are field, yes मैंने बता रखा है अगर ऑल है तो सम तो होगा ही होगा। सम गार्डन्स आर फील्ड, ये भी ठीक है। Some farm house are gardens, ये भी ठीक है। All the conclusion follows, all one two three सारे ही इसमें सही है, तीनों ही सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फर्स्ट देखो क्या है, ऑल यूटेंसिल्स आर स्पून्स, जितने भी यूटेंसिल्स है सारे क्या है, स्पून्स है। तो ये क्या है, ये यूटेंसिल्स है, ओके, बर्तन, ये सभी क्या है, स्पून यानी चम्मच है। जितने भी बर्तन है सभी चम्मच है, सभी बर्तन, बर्तन अंदर हो जाएगा, चम्मच बड़ा हो जाएगा, क्यों? क्योंकि सभी बर्तन में चम्मच है, ठीक है, सभी बर्तन चम्मच का पार्ट है। And all bowls are spoons, ये बॉल्स मान लो, ठीक है, ये क्या है, ये बॉल्स है। ये जो बाउल है, बाउल बोलते हैं इसको एक्चुअली, तो ये जितने भी बाउल है ये क्या है, ये स्पून भी है, ठीक है, यानी कि सभी कटोरे चम्मच है। हमने क्या किया, दोनों को मिक्स नहीं किया है, दोनों को मिक्स नहीं किया। अब इसको आप कैसे भी बना सकते हो, आप चाहो तो ऐसे बना दो, आप चाहो तो ऐसे बना दो, ठीक है, ये तीनों ही बन सकता है। इवन चौथा केस भी बन सकता है कि अंदर वाला ऊपर आ जाए, ठीक है, लेकिन हम जो मिनिमम बना के रखेंगे वो ये वाला कि दोनों अलग अलग है, दोनों के बारे में क्वेश्चन कुछ नहीं कह रहा। अब आगे देखो, नो यूटेंसिल इज बॉल, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। हमने फिगर भले ही ऐसे बनाया है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यही सही है, ओके। आगे देखो, सम यूटेंसिल्स आर बॉल्स, ये भी गलत है। देखो जब नो और सम आ जाए, मैंने बताया था जब नो और सम दोनों ही आ जाए तो आइदर और आ जाएगा, क्योंकि ना ही आप पूरी तरीके से गलत बोलोगे ना ही आप पूरे तरीके से सही बोलोगे। ध्यान रखना, ये गेट बंद कर दे।
देन है नो स्पून इज यूटेंसिल, ये तो गलत हो गया पूरी तरीके से, क्योंकि देखो स्पून के अंदर ही तो है ना यूटेंसिल, तो सम तो होगा ही, सम तो होगा ही। तो कुल मिला के इसमें आइदर वन और टू होगा, थ्री तो बिल्कुल भी नहीं है, तो आइदर वन और थ्री, अगेन क्वेश्चन नंबर 41 का सी आंसर है। ठीक है, हमने इतने क्वेश्चंस तो कर लिए हैं कि आप, आप लोगों को ना अच्छे से क्लैरिटी हो गई होगी कि कैसे बनाना है ये। क्वेश्चन नंबर 42 देखो क्या है, statements, no grass is a flower. ये ग्रास है और ये फ्लावर है, और इन दोनों के बीच में एक रॉड डाल दिया मैंने, यानी कि दोनों के दोनों कभी भी मिल नहीं सकते, एक लाइन खींच दी, एक लकीर खींच दी है। ठीक है, ये क्या है, ये है ग्रास, और ये क्या है, ये है flower. And all flowers are trees. जितने भी फ्लावर्स है ये क्या है, ये ट्रीज है। मैंने इसके, इसके ऊपर डाल दिया, इससे मिक्स नहीं किया, इससे बिल्कुल भी मिक्स नहीं किया है। आगे देखो, some trees are flowers, some trees are flowers, बिल्कुल सही है, कुछ ट्रीज फ्लावर तो है ही। सम ट्रीज आर ग्रास, कुछ ट्रीज ग्रास है, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। सम ट्रीज आर ग्रास बिल्कुल नहीं हो सकता। और नो ट्रीज इज ग्रास, अब देखो मैंने हमेशा बोला कि कभी भी सम भी आ जाए और नो भी आ जाए तो आप दोनों को गलत नहीं कह सकते। फिर वहां पे आपने क्या लगाना है, फिर आपने लगाना है आइदर और, तो आंसर वन, आइदर कंक्लूजन टू और थ्री एंड वन फॉलोज। देख रहे हो, आइदर टू और थ्री एंड वन, वन तो फॉलो कर ही रहा है, वन में तो कोई डाउट ही नहीं है, टू और थ्री में आइदर आ रहा है। ओके है। Question number forty third, all rocks are ocean, जितने भी रॉक्स है सारे ओशियंस है। ठीक है, ऑल रॉक्स आर ओशियन, सभी चट्टाने समुद्र है, महासागर है। All ocean are balloons and some watches are balloons, यहां मैंने वॉचेस बना दिया। देखो वॉचेस और बलून का कह रखा है, इसीलिए हमने इन दोनों का रिश्ता बनाया है। जबरदस्ती ओशियन और रॉक के साथ नहीं बनाना है आपको, जिसके साथ कह रहा है बस उसी के साथ बनाओ। ओके, जिसके साथ कह रहा है उसी के साथ बनाओ। अब आगे देखो कंक्लूजन में, some balloons are rock, some balloons are rocks, बिल्कुल सही है। अगर ऑल है तो सम होगा ही होगा, ध्यान रखना। सम वॉचेस आर ओशियंस, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। ऑल ओशियंस आर रॉक, ये भी गलत है। ऑल रॉक्स आर ओशियंस है, ऑल ओशियंस आर रॉक्स नहीं है। तो इसमें आप देखोगे कि इन तीन में से सिर्फ और सिर्फ पहला वाला ही फॉलो कर रहा है, only conclusion one follows, option number D. I hope clear होगा यहां तक।
Some essays are poems, कुछ एसेज जो है ना वो पोएम है। Okay, some essays are poems, यानी कि कुछ निबंध जो है वो कविताएं हैं, ये निबंध और ये कविताएं। सम पोएम्स आर डायरेक्टर्स, कुछ पोएम क्या है, डायरेक्टर भी है। And all director are singer, जितने भी डायरेक्टर है वो क्या है, ये सिंगर भी है। अब देखो कभी भी अगर आप डायरेक्टर के ऊपर से लाइन खींचोगे ना तो ऑटोमेटिकली पोएम का कुछ पार्ट तो आएगा ही आएगा। आप पोएम को डायरेक्ट, अ, सिंगर से अलग कर ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि पोएम और डायरेक्टर अलग नहीं हो सकता, क्योंकि सम है ही, तो इसीलिए थोड़ा बहुत तो रहेगा ही रहेगा। आगे देखो, सम डायरेक्टर, डायरेक्टर अंदर वाला है, ये पोएम है, बिल्कुल सही है। अगर सम पोएम डायरेक्टर है तो सम डायरेक्टर और पोएम तो होगा ही होगा। सम सिंगर्स आर एसेज, देखो सम सिंगर्स आर एसेज, यहां देखो ये सिंगर मैंने यहीं से डाल दिया और एसेज यहां है, तो अभी तक तो नहीं है, ये गलत है, ये गलत स्टेटमेंट है। आगे देखो सम सिंगर्स आर पोएम्स, आप देखोगे कि अगर सम डायरेक्टर पोएम है तो सम सिंगर भी पोएम होगा ही होगा, आप इसको काट नहीं सकते। तो 1 एंड 3 फॉलोज, ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही प्यारे क्वेश्चंस होते हैं ये कंक्लूजन्स वाले। स्टेटमेंट दे दिया जाता है, फिर आपने चेक करना है कि उससे क्या सही है क्या गलत है। ऑल वुमेन आर इंजीनियर्स, जितने भी वुमेन है सभी इंजीनियर्स है। घर बनाती हैं भाई, बाहर जाएं तो बाहर ऑफिसेस बना देती हैं, तो all women are engineers. Some singers are engineers, some singers are engineers, clear है। अब देखो यहां पे ना बात हो रही है सिंगर और इंजीनियर की, जबरदस्ती सिंगर को वुमेन में नहीं घुसा देना, ओके, दोनों को अलग अलग रखना है अभी। अब देखो ऑल वुमेन आर सिंगर्स, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। ऑल सिंगर आर वुमेन, अरे दोनों ही एक ही तो है, ऑल वुमेन आर सिंगर कह लो या ऑल सिंगर आर वुमेन कह लो, मतलब दोनों एक दूसरे से मिसमैच, मिसमैच है, दोनों ही सही नहीं है, दोनों ही गलत है, क्योंकि हमें सिंगर और वुमेन के बीच का कोई संबंध ही नहीं पता। Some engineers are women, some engineers are women, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि देखो अगर ऑल वुमेन आर इंजीनियर है तो सम इंजीनियर तो वुमेन होगा ही ना। कल भी मैंने बताया था इस पे, कल मतलब आज ही, तुम तो एक ही दिन देखते हो ना वीडियो, मैं इसको दो या तीन दिन में, दो दिन में, तीन दिन में शूट करता हूं। ओके, क्वेश्चन नंबर 46 देखो, सम ट्रैक्टर आर बोट्स, कुछ ट्रैक्टर जो है वो बोट्स है। देखो सम ट्रैक्टर्स आर बोट्स, Some tractor are boats, all cups are boats, मैंने कप्स को अंदर डाल दिया इसीलिए। All cups are boats, boats के अंदर का ही पार्ट है। अब देखो बोट और कप का कह रहा है ना, तो कप को जबरदस्ती हम ट्री ट्रैक्टर के साथ नहीं घुसेड़ेंगे, ठीक है। ट्रैक्टर को साइड रहने दो, बोट हमने अंदर डाल दिया। आगे देखो ऑल जार्स आर ट्रैक्टर, मैंने जार यहां लिख दिया। अगेन देखो जार और ट्रैक्टर का दे रखा था ना, तो हमने इसको बोट या फिर कप से बिल्कुल भी नहीं किया है। अब इसके कई सारे फिगर्स बन सकते हैं, ध्यान रखना इसके कई सारे फिगर्स बन सकते हैं। आप चाहो तो इनको इनको मिला दो, आप चाहो तो इनके अंदर ये डाल दो या इनके अंदर ये डाल दो, आप कितना भी बना सकते हो, लेकिन एक जो परफेक्ट बनेगा ना, जिसको कोई गलत नहीं बोल सकता, वो ये है, ठीक है। आगे देखो सम ट्रैक्टर आर कप्स, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। सम ट्रैक्टर, ट्रैक्टर और कप में तो कोई रिश्ता बनाया ही नहीं अभी हमने। No jar is boat, no jar is boat, कोई जार बोट नहीं है, ऐसा भी कुछ नहीं कह रहा। हमने भले ही बना दिया हो, लेकिन मैंने बोला ना ये मिल भी सकते हैं, ठीक है। तो अगर देखो आपने जो बनाया है ना, अपने सोच से बनाया है, आप अपने आप को सही मत मानो। अगर सामने वाला कुछ और बोल रहा है ना, यानी कि आपके हाँ में हाँ मिला रहा है, तो आप उसको नकार दो। आपको क्या करना है, सामने वाले के अगेंस्ट जाना है, बिल्कुल ध्यान रखना इसमें। सम कप्स आर जार, कुछ कप्स जार है, ऐसा भी कहीं नहीं कह रहा। Some cups are jars, cups और जार देखो कितना दूर दूर है, तो इसमें से none of the conclusion follows, none of the conclusion follows. आप बोलोगे, सोचोगे सर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, लेकिन भैया क्लियरली नहीं दिख रहा। जब तक क्लियरली ना दिखे तब तक आपने जबरदस्ती अपना दिमाग नहीं यूज करना है। क्वेश्चन नंबर 47 देखो, ऑल पार्क्स आर स्कूल्स, जितने भी पार्क है ना सारे स्कूल्स है, ठीक है। ये पार्क है, ये स्कूल है, okay. All parks are schools and no school is college, कोई भी स्कूल कॉलेज नहीं है। एक बात बताओ, पार्क स्कूल के अंदर है और स्कूल को कॉलेज नहीं कह सकते, तो पार्क और कॉलेज भी तो नहीं हो सकता ना, ध्यान रखना इस चीज को। अब देखो नो कॉलेज इज स्कूल, बिल्कुल सही, अगर स्कूल कॉलेज नहीं है तो स्कूल भी कॉलेज नहीं है, वही याद रखना, मैं तेरा दुश्मन दुश्मन तू मेरा। सम स्कूल्स आर पार्क, कुछ स्कूल पार्क है, बिल्कुल सही, कुछ स्कूल तो पार्क है ही ना, ये वाले जो पार्क है ये एक्चुअली में स्कूल भी तो है ना। नो पार्क इज कॉलेज, बिल्कुल सही, पार्क भी कॉलेज नहीं, क्योंकि पार्क स्कूल का पार्ट है। सिंपल, मेरी फैमिली का दुश्मन मेरा भी दुश्मन हुआ। ऑल द कंक्लूजन फॉलोज, इसीलिए कहते हैं कि भारत के जितने भी दुश्मन हैं वो सब हमारे भी दुश्मन हैं। ये नहीं कि इंडिया का दुश्मन अलग है और हमारा दुश्मन अलग है।
क्वेश्चन नंबर 48, जितने भी ब्रेड्स हैं वो केक्स भी है। All breads are cakes, all breads are cakes, clear है? Now all eggs are cake, all egg भी केक है, तो मैंने एग यहां बना दिया साथ में, ये एग जो है ये केक्स है, क्लियर है? मैंने लेकिन एग और ब्रेड्स को मिक्स नहीं किया है, ध्यान रखना, मैंने एग और ब्रेड्स को मिक्स नहीं किया क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा नहीं कह रहा। अगर क्वेश्चन नो कह दे, सम कह दे तो हम आइदर और कर देंगे, अगर इन दोनों में से कोई एक है तो हम दोनों को ही गलत कर देंगे। ध्यान रखना, कभी भी जैसे आपने ये फिगर बना दिया तो आपने तो नो वाला बनाया है, लेकिन सम भी हो सकता है, तो अगर क्वेश्चन में सम और नो दोनों दे रखा है तो आइदर और लगाना है, अगर कोई एक दे रखा है तो सीधा क्रॉस कर देंगे। जैसे देखो सम केक्स आर ब्रेड, ये तो बिल्कुल सही है। सम ब्रेड्स आर एग गलत है, और नो एग इज ब्रेड ये भी गलत है। मैंने बोला ना सम और एग आ जाए तो आइदर और आ जाएगा, तो only conclusion one and either two और three follows, option number second, option number B. I hope clear होगा। क्वेश्चन नंबर 49, कुछ एंट बैट है, okay, some ants are bats, ठीक है, some ants are crabs, crabs केकड़े को बोलते हैं, ठीक है। देखो some ant are bats, some ant are crabs, अलग अलग कर दिया। अब अगेन बैट और क्रैब का कुछ नहीं कह रहा तो जबरदस्ती मिलाना नहीं है इसको। अब देखो सम बैट्स आर क्रैब्स, कहीं नहीं बोल रहा ऐसा। नो क्रैब इज एंट, ये तो बिल्कुल गलत है भैया, कुछ क्रैब तो एंट होगा ही होगा। नो बैट इज क्रैब, देखो सम बैट्स आर क्रैब्स और नो बैट इज क्रैब, ये दोनों क्या हो रहा है? अगेन अगर हम एक एक करके देखेंगे तो नहीं फॉलो कर रहा, लेकिन सम भी आ रहा है, नो भी आ रहा है। मैंने कहा है कि कभी भी सम और नो दिख जाए सेम स्टेटमेंट में, सेम स्टेटमेंट में सम और नो दोनों आ जाए तो आइदर और आएगा, तो आइदर वन और थ्री, आइदर कंक्लूजन वन और थ्री, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, सबसे ज्यादा यही वाले क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। पचासवां देखो क्या है, नो बॉल इज पेन, ये बॉल है और ये पेन है, बॉल कभी भी पेन नहीं हो सकता, ध्यान रखना, पेन कभी भी बॉल नहीं हो सकता। ऑल पेन्स, जितने भी पेन है ना ये सब बॉक्सेस है, देखो बॉक्सेस बॉल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ध्यान रखना। सम बॉक्सेस आर पेन्स, ये तो बिल्कुल सही है, कुछ बॉक्सेस तो पेन है ही है। सम बॉक्सेस आर बॉल्स, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, और नो बॉक्स इज बॉल ये भी नहीं कह रहा, बट मैंने बताया था सम और नो आ जाए तो आइदर और, तो कंक्लूजन 1 एंड 2 और 3, कंक्लूजन 1 एंड 2 और 3। देखो 2 और 3 यानी कि कोई एक ही सही होगा, दोनों सही नहीं हो सकता, ओके, लेकिन कोई एक सही हो सकता है इसमें। क्वेश्चन नंबर 51 क्या है? ऑल पर्सेस आर ट्रीज, जितने भी पर्सेस हैं सब ट्रीज है। ऑल पर्सेस आर ट्रीज, जितने भी पर्सेस है वो सब क्या है? सॉरी रुपीज है, ठीक है। And some rupees are coins, और कुछ रुपीज क्या है? कॉइन्स है। क्लियर है? सभी पर्स रुपी है और कुछ रुपी पेन्स है, तो जब सॉरी कॉइन्स है, कॉइन्स और पर्स को कुछ नहीं कह रखा तो हमने अलग अलग कर दिया। क्वेश्चन में अगर कुछ नहीं दे रखा हो तो उसको जबरदस्ती मिलाना नहीं है, अपने आप मिल जाए वो अलग चीज है, अपने आप मिलेगा, कई बार अपने आप मिल जाएगा, ठीक है, कई बार मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोलूं कि ऑल ए आर बी, तो ऑल ए आर बी, अब मैं बोलूं कि सम ए आर सी, जैसे मैंने सम ए आर सी किया तो देखो सी और बी अपने आप मिल गया, आप अलग कर ही नहीं सकते, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां पे नहीं बोला जाए वहां मत मिलाना। अब आगे देखो, सम पर्सेस आर कॉइन्स, ऐसा कहीं नहीं कह रखा। नो पर्सेस कॉइन, ये भी नहीं कह रहा, लेकिन मैंने बताया है नो सम आ जाए तो आइदर और, और नो रुपीज इज कॉइन, ये तो बिल्कुल गलत है। तो आइदर वन और टू, आइदर वन और टू, ध्यान रखना इस चीज का। क्वेश्चन नंबर बावनवा देखो, कुछ बच्चे ना चालाक है, होशियार है, ठीक है, समझदार है। Some children are clever, some children are clever and all children are honest. बच्चे तो ईमानदार होते ही होते हैं। अब इसी में ले लो, आप ऑनेस्टी को क्लेवर से अलग नहीं कर सकते, ठीक है, यानी कि जो कुछ ईमानदार लोग चालाक होंगे तभी वो ईमानदारी को मेंटेन करके रखते हैं। अगर आप मान लो आजकल इस दुनिया में ईमानदारी बरतते हो तो ईमानदार के साथ साथ ना आपको चालाक भी होना पड़ेगा, वरना कोई भी आपको फंसा के चले जाएगा। तो आपको चालाकी तो मैंडेटरी है, तो वही देख रहे हो, तो कुछ ऑनेस्ट और क्लेवर है, आप इसको अलग नहीं कर सकते, ये बिल्कुल साथ में है, जॉइंट यूं यूं।
सम क्लेवर आर चिल्ड्रन, बिल्कुल ठीक है। सम ऑनेस्ट आर चिल्ड्रन, ये भी सही है। सम क्लेवर आर ऑनेस्ट, ये भी, सम वाले तो इनमें से कोई से भी आ जाए सही होंगे ही होंगे, क्योंकि देखोगे तीनों एक दूसरे में घुसे हुए हैं, ठीक है, तो सम तो होगा ही होगा। तो all conclusion follows, option number D. Light आ गई है ना, चार्ज। Question number 53, all ice creams are juices, सारे आइसक्रीम क्या है? जूस है। ऑल आइसक्रीम्स आर जूसेस, ये क्या है? ये आइसक्रीम है और ये जूसेस है, ठीक है। All ice creams are juices. आगे देखो, नो जूसेस इज चॉकलेट, कोई भी जूस चॉकलेट नहीं है, कोई भी जूस चॉकलेट नहीं है, नो जूस इज चॉकलेट। हमने ना जैसे ही जूस और चॉकलेट को अलग अलग किया ना, तो आइसक्रीम और चॉकलेट अपने आप अलग हो गया, ध्यान रखना। अब आगे देखो, सम चॉकलेट्स आर आइसक्रीम्स। अब इसमें क्या बोलते हैं ना, इसमें आपको दे देंगे ऐसे कि कुछ चॉकलेट आइसक्रीम होने की पॉसिबिलिटीज है, और आप सोचोगे हाँ यार पॉसिबिलिटीज तो हमेशा रहता है, नहीं रहता है, ध्यान रखना नहीं रहता है, ओके, ऐसी गलती मत करना। सम जूसेस आर आइसक्रीम्स, ये तो बिल्कुल सही है। And no ice cream is chocolate, ये भी बिल्कुल सही है। देखो आइसक्रीम चॉकलेट हो ही नहीं सकता, तो 2 and 3, only conclusion 2 and 3 follows, option number C. Question number 54 देखो क्या कह रहा है, ऑल इक्विपमेंट्स आर स्क्रू ड्राइवर, जितने भी इक्विपमेंट्स है ये क्या है, ये स्क्रू ड्राइवर है, ठीक है। And all machines are equipments, सारे ही मशीन्स क्या है, इक्विपमेंट्स है, यानी कि मशीन्स के ऊपर इक्विपमेंट आ जाएगा ना। देखो ऑल मशीन्स आर इक्विपमेंट्स, मैंने इक्विपमेंट्स के अंदर मशीन डाल दिया। अब देखो यहां पे ना सम वाला क्वेश्चन गलत नहीं होगा, सम वाला देखो आंख बंद करके बंद कर दो, लगा दो, क्योंकि तीनों एक दूसरे से रिलेटेड है, तीनों एक दूसरे से रिलेटेड है, तो सम वाला तो होगा ही होगा, होगा ही होगा। देखो सम स्क्रू ड्राइवर आर इक्विपमेंट्स बिल्कुल ठीक है, some screw driver are machines, some screw drivers are machines, ये भी सही है। ऑल इक्विपमेंट्स आर मशीन्स, ये गलत है, ऑल मशीन्स आर इक्विपमेंट्स है, ध्यान रखना। तो 1 and 2, option number D.
Question number 55, some plants are vegetables, कुछ प्लांट्स वेजिटेबल्स है, देख रहे हो ये प्लांट है और ये क्या है, ये वेजीज है, ये प्लांट्स है और ये कुछ वेजिटेबल्स है, ठीक है। And all vegetables are vitamins, all vegetables are vitamins और विटामिन्स, जो भी बोलना है बोल लो, all vegetables are vitamins, clear है। अब देखो ये भी देखो, ये तीनों ना एक दूसरे से रिलेटेड है, अगर गौर से देखोगे ना तीनों एक दूसरे से रिलेटेड है, कोई किससे अलग नहीं है, तो सम वाला तो आंख बंद करके सही हो जाएगा। हमने सम पढ़ा और टिक कर दिया। तीसरा देखो क्या है, नो विटामिन और नो वाला एक भी सही नहीं होगा आपको, यानी कि इनमें देख लेना नो आ जाए तो सीधा गलत, सम आ जाए तो सीधा सही, ऑल वाला बस चेक करना होता है, तो वन एंड टू फॉलोज। मैंने पढ़ा ही नहीं है स्टेटमेंट, पढ़ के देख लेना। सो क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। देखो 56 क्वेश्चन क्या है, ये कह रहा है कि कुछ चिलीज पोटैटो है, सम पोटैटोज आर ऑनियंस, ठीक है, कुछ chillies, some chillies are potatoes, ये देखो ये चिलीज हो गया, ये पोटैटोज हो गए, कुछ चिलीज क्या है, पोटैटो है, and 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 some potatoes are onions, ठीक है, कुछ मिर्च आलू है और कुछ आलू प्याज है, ठीक है, हमने तीनों बना दिया। अब देखो सम अनियंस आर चिलीज, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, ठीक है, देखो अनियन और चिली में तो कोई रिलेशन ही नहीं है ना। सम अनियंस आर पोटैटोज, ये तो बिल्कुल ठीक है। नो अनियन इज चिली, ऐसा भी कहीं नहीं कह रहा, बट क्योंकि देखो मैं बार बार कह रहा हूं कभी भी सम और नन आ जाए, सम और नो आ जाए तो आइदर आएगा, तो कंक्लूजन 2 एंड आइदर कंक्लूजन 1 और 3 फॉलोज। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 57, कुछ ऑटोज जो है ना वो साइकिल्स है, some autos are cycles, some autos are cycles, ये ऑटो है ये साइकिल है, and all cycles are trucks. अब आप देखोगे कि तीनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, तो सम वाला ये देखो तीनों ही सही है, ऑल कंक्लूजन फॉलोज, ठीक है, हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, सब फॉलो होगा। देखो सम ट्रक आर ऑटो बिल्कुल ठीक है, सम ट्रक आर साइकिल ये भी ठीक है, साइकिल अंदर वाला है, ठीक है, ये है साइकिल ना, ठीक है, ऑल साइकिल आर ट्रक, तो सम साइकिल आर ऑटोज, ये तीनों ही सही है। जब कभी भी इस टाइप का फिगर बन जाए, एक तो ये वाला फिगर बन जाए, ठीक है, या फिर एक ये वाला फिगर बन जाए, तो उसमें भी, उसमें भी ओके, तो ये कभी भी इस टाइप का फिगर बने, तीनों एक दूसरे से मैच हो रहा है, तो सम वाले क्वेश्चन सारे ही सही होंगे। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, सी, 57 का सी। क्वेश्चन नंबर 58 देखो क्या है, जितने भी रॉक्स है वो बियर्स है, सभी, सॉरी कॉक्स, जितने भी मुर्गे हैं all cocks are bears, all cocks are bears, all bears are horses. अब अगेन देखो, एक ये वाला फिगर में भी ना सम वाला सारा ही सही होगा, ठीक है। अब समझ में आ गया ना हमने ये, ये देखो, अब ऐसी चीजें ये, ये बोलेंगे कि ये ट्रिक्स है, अरे ये ट्रिक्स नहीं है। हमने ना अभी 55 क्वेश्चंस देखे, 55 क्वेश्चंस करने के बाद मैंने ये देखा कि जहां पे भी इस टाइप का फिगर बन रहा है ना, सम वाला सारा ही सही है, तो ये ट्रिक बन गया। ओके, लेकिन लॉजिक क्या है आप देख सकते हो। तो सम बियर्स आर कॉक्स बिल्कुल ठीक है, सम हॉर्सेस आर कॉक्स ये भी ठीक है, ऑल कॉक्स आर हॉर्सेस ये भी ठीक है। देखो ऑल वाले केस में सिंपल देखोगे कि जो बड़ा वाला है, हॉर्स है ना बड़ा, तो अगर वो बाद में है तो ऑब्वियस सी बात है सही होगा ही होगा। तो all conclusion follows, option number D. Question number 59, all eggs are hens, all eggs are hens, ठीक है, अंदर वाला एग और ये hen, and all hens are birds and all birds are crow, ये फिगर बन गया। ओके, अब सम वाला जितना भी होगा वो सही होगा, सम क्राउज आर बर्ड्स, ठीक है, एक ही था इसमें, तो अच्छी बात ये थी। इसको चार्ज में लगा देना। आगे देखो, ऑल एग्स आर क्रोज, बिल्कुल सही है। देखो अंदर है ना एग, ये वाला छोटा होना चाहिए, ये बड़ा होना चाहिए, तो सही होगा। अब जैसे देखो ऑल हेंस आर क्रोज, देखो तो क्रो सबसे ऊपर है ना, तो ये भी सही है, ठीक है, क्योंकि हेन अंदर है, क्रोज बाहर है, तो ऑब्वियस सी बात है ऑल हेंस आर क्रोज होगा। तो conclusion, all conclusion follows, all 1 2 3, option number B, 59th का बी लिख लेना ब्रदर, 59th का बी। क्वेश्चन नंबर 60 देखो, सेम क्वेश्चन है क्या, ऑल हेंस आर एग्स, नहीं, कुछ चेंज है इसमें भी, मुर्गियां जरूर है इसमें लेकिन कुछ चेंजेस है। देखो क्या है, ऑल हेंस आर एग्स, जितने भी हेन है ना सब एग है, ये हेन है, ये एग है। Okay, all hens are eggs and all birds are eggs, सारे बर्ड्स भी एग है, तो मैंने बर्ड्स को ना इधर बना दिया, ध्यान रखो, ऑल बर्ड्स आर एग्स, ठीक है, मैंने अलग से साइड में बना दिया। एग, बर्ड और हेन को मैंने बिल्कुल भी मिसमैच नहीं किया है। आप चाहो तो जैसे अब देखो इसके बाद आप चाहो तो फिगर को चेंज भी कर सकते हो, जैसे कैसे देखो इस टाइप से, ये हो गया हमारा बर्ड, ये हो गया हमारा हेन और ये हो गया हमारा एग्स। अब देखो सम एग्स आर लॉयंस, कुछ एग्स जो है ना वो लॉयंस है, आया समझ में? Some hens are some eggs are lions. अब लॉयन का बर्ड और हेन के साथ कोई रिश्ता नहीं है, हम इन्होंने तो नहीं बोला है तो हम भी नहीं बोलेंगे, ठीक है। एक बढ़िया सा कार्टून बना दिया मैंने, देख रहे हो, दो आंखें। अब देखो क्या है, सम लॉयन आर एग, बिल्कुल सही। अगर सम एग लॉयन है तो सम लायन, मैंने बताया था सम वाले केस में वाइस वर्सा सही होता है। Some eggs, some eggs are hens, ये भी ठीक है। सम एग्स आर बर्ड्स, ये भी ठीक है, क्योंकि एग तो देखो जो एग है ना, एग वो हर भी है, सॉरी हेंस भी है, बर्ड्स भी है, लॉयंस भी है। अगर इन दोनों का बोल दे या इन तीनों को आपस में बोल देता तो हम गलत कर देते। तो all the conclusion follows option number A, 60 का ए, 59 का बी था। क्वेश्चन नंबर 61 फिर से वही देखो, इसका मतलब है कि ये अलग अलग शिफ्ट्स में पूछे गए होंगे, अलग अलग शिफ्ट्स में। आप खुद देखो कि क्वेश्चंस इन्होंने कितना दिमाग लगाया होता है और कैसे चेंज करते हैं ये लोग। ऑल हेंस आर एग्स, जितने भी हेंस है ये सब क्या है, they all are eggs. No birds are eggs, कोई भी बर्ड एग नहीं है। क्लियर यहां तक? आगे देखो, ऑल एग आर लॉयंस, जितने भी एग है वो क्या है, ये लॉयंस है। अब सिंपल सी बात है, देखो बर्ड का हेन और एग के साथ कोई रिश्ता नहीं है, बर्ड का लॉयन के साथ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। हेन, एग और लॉयन में सम वाला केस सारा सही होगा। All hens are eggs, all hens are lions. मतलब आपने ना एक तरह से ये देखकर क्या क्या चीजें बता सकते हो, क्या क्या चीजें लिख सकते हो। देखो अगर मुझे लिखना हो तो मैं लिख सकता हूं, देखो ऑल हेंस आर एग्स या फिर लॉयंस, ये दोनों ही सही है, ठीक है। ऑल हेंस आर एग्स और लायंस, ठीक है। Some lions are, some lions are eggs या फिर हेंस, या फिर सम एग्स आर हेंस, ये सब बन गया है। ये हम सीधा सीधा देख के बता सकते हैं। या फिर मैं लिख सकता हूं नो हेंस आर बर्ड्स, ठीक है, या मैं लिख सकता हूं नो एग्स आर बर्ड्स या नो बर्ड्स आर एग्स। मतलब ये सब चीजें तो मैं ऐसे ही इस फिगर को देख के बता सकता हूं। अब इन्हीं में से कुछ आएगा, जैसे देखो क्या लिख रहा है कि all hens are lion, all hens are lion, बिल्कुल ठीक है, अभी तो मैंने लिखा था, देखो ऑल हेंस आर लॉयन, ये रहा। फिर लिखा some lions are hen, some lions are hen, अभी मैंने कहीं लिखा होगा ये भी, देखो सम लॉयल्स आर हेंस, ये भी सही है। नो एग्स आर बर्ड, ये भी लिखा था मैंने, नो एग्स आर बर्ड, ये भी सही है। तो कुल मिला के ना आप सिंपल फिगर्स को देख के ना सारी चीजें खुद ही इंटरफेयर कर सकते हो, सब भी खुद ही। मतलब ये एज्यूम करने वाली चीजें होती है कि क्या-क्या चीजें हो सकती है, क्या-क्या चीजें नहीं हो सकती है। आई होप अब क्लियर है। अगर क्लियर हो रहा है तो इकसठवें क्वेश्चन पे कमेंट करो कि सर अभी तक बहुत अच्छा चल रहा है, सब क्लियर हो चुका है। बाकी 19 क्वेश्चन तो हम आपकी वीडियो को बस वॉच आउट बढ़ाने के लिए देख रहे हैं, वरना हमें तो सब कुछ आ चुका है, इतना लिखने की जरूरत नहीं है। बट अगर यहां तक पहुंचे हो दैट मीन्स कि आपने दो घंटे ढाई घंटे दे दिए होंगे, दो ढाई घंटे तो हो गए होंगे, दो घंटे तो हो गए होंगे 62 क्वेश्चंस में, मतलब एक्चुअली में 72 क्वेश्चंस है तो हाँ 72 में हो गए होंगे, दो घंटे के आसपास ही होंगे, तीन घंटे की वीडियो होगी ये पूरी। ऑल नाइव्स आर एक्सेस, देखो जितने भी नाइव्स हैं, ठीक है, all knives are axes, all axes are swords, all saws are swords also है। देखो ये हमने अलग से बना दिया, जितने भी सौ है ना, सौ आरी को बोलते हैं, ठीक है, ओके। नाइव्स पता है चाकू, एक्स मतलब होता है कुल्हाड़ी, ठीक है, आ, सभी चाकू कुल्हाड़ी है, ठीक है, सभी चाकू कुल्हाड़ी है, सभी कुल्हाड़ी स्वर्ड्स यानी हथियार, तलवार, तलवार है, ओके। और ऑल सॉज सारे जो आरी है ना वो भी तलवारें हैं। ये कुल मिला के हमने फिगर बना दिया है। अब देखो all swords, all swords are knives, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। देखो खुद ही स्वर्ड्स तो बड़ा है ना, तो उसको पहले कैसे लिख सकते हो, इसको बाद में लिखते हो उसको पहले लिखते तो बात बनती भी। सम एक्सेस आर सॉज, मैंने बोला ना इन तीनों में कभी भी सम आ जाए तो सारे सही होंगे। Some axes are saws, आ, सॉरी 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 सॉरी, नहीं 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 नहीं, क्यों नहीं होगा? खुद देखो ये एक्सेस और सॉज की बात कर रहे हैं, सॉ तो ये है ना, सॉ ये है, एक्स और सॉ में कोई रिश्ता नहीं है। नो एक्सेस इज सॉ, ये भी नहीं है, लेकिन देखो मैंने यहां पे सम है और यहां नो है, तो जहां पे भी सम और नो आ जाए आइदर और, सम और नो अगर सेम स्टेटमेंट में आ जाए तो आइदर और, आइदर कंक्लूजन टू और conclusion three follows, option number A. I hope यहां तक बिल्कुल क्लियर जा रहा है। अपने जोश को बिल्कुल बरकरार रखना और अगला चैप्टर बताना कौन सा चाहिए। कमेंट नहीं करोगे तो फिर ऐसे ही लुल्लू पंजू वाले चैप्टर्स मिलते रहेंगे। ऑल हेन्स आर एग्स, देखो जितने भी हेन है वो एग है, all hens are eggs, all birds are eggs, इसको मैंने बर्ड बना दिया, ठीक है। All eggs are lions, ठीक है, देख रहे हो ये फिगर बन गया है, यानी कि जो बर्ड है वो लॉयन तो है ही है। अब इससे पता नहीं कितनी चीजें आप बना सकते हो, कितनी चीजें बना सकते हो, और बनाया करो, लिखा करो कि भैया ये चीजें क्या क्या चीजें दिखाती है। अब देखो ऑल हेंस आर लॉयन, बिल्कुल ठीक, बहुत सही बोला इसने। सम लॉयंस, आँख बंद करके टिक कर दिया मैंने, कुछ देखा ही नहीं, क्योंकि सम लॉयन तो सब कुछ होगा, क्योंकि सब इसी के अंदर है ना। ऑल बर्ड्स आर लॉयंस, ये भी ठीक है। बाकी सम लॉयंस आर एग्स था, ये तो सही है ही। तो ऑल फॉलोज, अरे वाह, इसमें है ही नहीं क्या, इसमें डी, ठीक है, ऑल फॉलोज, भाई ये लिख लेना, ठीक है, कि ये करेक्शन रिक्वायर्ड है, डी ऑल फॉलोज, ठीक है, 63 का डी आएगा all follows. 64, no carrot is root, कोई भी कैरेट जो है वो रूट नहीं है। ऐसे कैसे नहीं है, कैरेट तो रूट ही होता है ना। नो कैरेट इज रूट, बाकी इन्होंने कह दिया तो ठीक है, लॉजिक पे नहीं जाना बिल्कुल भी। And all roots are potatoes, ठीक है, देखो रूट और पोटैटो में सब कुछ ठीक है, पोटैटो और कैरेट में कोई संबंध नहीं है, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अगर नो और सम दोनों आ जाए तो हम आइदर और सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। नो कैरेट इज पोटैटो, देख रहे हो सीधा वही, तो नहीं आएगा। फिर कहीं पे भी यही, यहां पे ये देखो नो कैरेट इज पोटैटो, अगला देखो नो पोटैटो इज कैरेट, अरे नो कैरेट इज पोटैटो बोल दो या नो पोटैटो इज कैरेट बोल दो, बात तो वही है। तीसरा सम पोटैटोज आर रूट्स, कुछ पोटैटोज रूट्स है, बिल्कुल सही। All the potatoes are roots, ये तो कहीं नहीं लिखा हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ एक फॉलो हो रहा है, 3, only conclusion 3 follows, option A जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है। ये चाकू वाकू पीछे ही नहीं छोड़ रहे यार। ऑल नाइव्स आर एक्सेस, जितने भी नाइव्स है वो एक्सेस भी है, ठीक है। All axes are swords and all saw all saws are swords, ये तो हमने पहले भी किया था यार, सेम क्वेश्चन, ठीक है, मे बी ये चेंज हो गया होगा, ठीक है, सेम फिगर हमने बना रखा है। ऑल स्वर्ड्स आर नाइव्स, बिल्कुल गलत। सम स्वर्ड्स आर एक्सेस, ये बिल्कुल ठीक है, some swords are axes, some वाला तो सारा ही सही होगा। Some swords are saws, some swords are saws, ये भी ठीक है, सम वाले सारे सही होंगे, मतलब स्टेटमेंट कितना भी चेंज कर सकते हैं, मैंने बताया ना आपको कितने भी स्टेटमेंट बनाया जा सकता है। तो only conclusion 2 and 3 follows, A 65 का ए।
क्वेश्चन नंबर 66 क्या है? नो ए इज बी, कोई ए बी नहीं है, ये ए है ये बी है, ये ए और बी नहीं है। All C R D, okay, all C R D. देखो ऑल सी आर डी का मतलब है कि ये सी है और ये डी है, बट अभी इन दोनों का कोई मिला नहीं। अगला स्टेट देखो, some C R B, some C R B, some C R B और ऑल सी आर डी। क्लियर है? ये फिगर बन गया, मतलब यहां से हमने सी को लिया ना, तो सी के ऊपर तो डी है ही, तो बी सी डी में सारे सही है सम वाले, ठीक है। जैसे देखो some D R B, some B R C, some C R B, बिल्कुल ठीक है, तीनों ही सही है। आ आ sorry, all C R B है ये, सम नहीं है, ये नहीं हो सकता क्योंकि यहां पे लिखा हुआ है ऑल सी आर बी, तो साफ साफ कह रहा है कि सम सी आर बी है तो ऑल नहीं होगा। ध्यान रखना, अगर स्टेटमेंट में लिखा हो ऑल ए आर बी और नीचे में एक लिखा हो कि सम ए आर बी, अब बताओ ये सही है या गलत है? जल्दी बताओ, कमेंट करो, ऑल ए आर बी सही है या गलत है? वीडियो को रोक के करो, जब भी आप देख रहे हो, एक साल बाद देख रहे हो तो भी करो खुद के लिए। सम ए आर बी सही है, ध्यान रखना ये सही है। अगर ऑल है तो सम है ही है, ऑल के अंदर सम आ जाता है, ध्यान रखना। तो इसका क्या आएगा? Only conclusion both one and two follows, both one and two follows, option number A. 67, some red are red, कुछ रेड जो है ना वो रेड है और कुछ रेड जो है ना वो वाइल्ड है, ठीक है। तो देखो वाइल्ड और रेड में अगर सम और नो आ जाए तो आइदर और कर देंगे, वरना सब गलत है। सम वाइल्ड आर रेड, ये तो बिल्कुल सही है। ऑल वाइल्ड आर रेड, ना ना ऑल वाले तो सीधा आंख बंद करके काट दो, कभी भी इस टाइप का फिगर बने सम वाले में ऑल आंख बंद करके काट दो। Some red are wild, some red are wild बिल्कुल भी नहीं, रेड और वाइल्ड का तो कोई रिश्ता ही नहीं है। तो only conclusion one follows, only conclusion one follows, option number B. 68 क्या है? Some K R M, some K R M, कुछ के एम है। नो टी इज एम, और देखो एम और टी का कोई रिश्ता नहीं है, अब ये टी जो है ना, ये के के अंदर हो सकता है, के को हल्का सा छू सकता है, के के बाहर हो सकता है, तीनों ही चीज हो सकता है, ठीक है, ये तीनों ही चीज हो सकता है, लेकिन अपने को क्या करना है, बाहर रखना है जब तक बोले ना। सम और नो आ जाए तो आइदर और कर देंगे, वरना काट देंगे। सम टी आर के ऐसा कहीं नहीं लिख रखा, सम एम आर के ये सही है, तो only conclusion two follows, only conclusion two follows, बाकी सब गलत है। अगर आपने यहां तक सीख लिया ना, इसका मतलब है कि अब ना आप कोई सा भी कर लोगे, चाहे आप बैंकिंग में बैठ रहे हो, चाहे आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हो, ठीक है, सिलॉक्स में इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। सिलॉक्स हर एग्जाम का लेवल सेम ही रहता है, इसमें लेवल नहीं बढ़ाएगा वो। फिगर अगर आपने ड्रॉ करना सीख लिया ना तो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं बना पाएगा ये। सम पॉट्स आर लैंप्स, कुछ पॉट्स जो है ना वो लैंप्स है। ऑल लैंप्स आर ट्रीज, जितने भी लैंप्स है सारे ट्रीज है। नो ट्री इज ब्रांचेस। एक तो पोटैटो, लैंप और ट्री, इनमें सारे सम सही है, ठीक है। देखो यहां ब्रांचेस नहीं है, ये सही है, या देखो दो में ब्रांचेस है तो हमें पढ़ना पड़ेगा, otherwise some trees are lamps, आंख बंद करके कर दो सही। आगे देखो सम पॉट्स आर ब्रांचेस, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। सम ब्रांचेस आर लैंप्स, ऐसा कहीं नहीं कह रहा। तो सिर्फ और सिर्फ एक फॉलो हो रहा है, only conclusion टू फॉलो। 69 का बी। क्वेश्चन नंबर 70 क्या है? ऑल रेड आर कार्स, जितने भी रेड है ना वो क्या है? कार। और सम येलो आर रेड। अब देखो सम येलो आर रेड, आप चाहो तो रेड ऐसे बना सकते हो येलो, या फिर इसको चाहो तो बड़ा भी बना सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये येलो है, ठीक है। लेकिन जब अंदर बनाओगे तो फिर ऑल येलो आर कार के अंदर आ जाएगा, इसीलिए हम थोड़ा बाहर साइज बनाएंगे। तो अब देखो क्या है, सम येलो आर कार्स, ये तो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि देख रहे हो मैंने बताया था ना इस टाइप का फिगर बन जाए तो सम वाला तो सारे सही होंगे, सम वाले तो सही होंगे ही होंगे अगर इस टाइप का फिगर बन जाए तो। नो येलो इज रेड, ना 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 ना, ऐसे स्टेटमेंट पास नहीं करते। ऑप्शन नंबर ए। 71 क्वेश्चन क्या है? ऑल वुड आर चेयर, ये वुड है, जितने भी वुड हैं ये क्या है? ये चेयर है। And all chair are blue, No chair is table, हमने बिल्कुल इसको अलग से बना दिया, ठीक है। अब देखो some table are blue, some table are blue हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो अभी गलत करो, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। No wood is, no wood is table, ये बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि देखो अगर चेयर का ही टेबल के साथ संबंध नहीं है तो वुड, वुड का कैसे होगा? वुड तो चेयर के अंदर ही है ना, तो बाहर आ ही नहीं पाएगा वो। सम ब्लू आर वुड, ये बिल्कुल सही है। तो only conclusion 2 and 3 follows, ठीक है, only conclusion 2 and 3 follows, option number A. मैं काट के दोबारा करता हूं, 2 एंड 3 फॉलोज, ठीक है, ए आएगा इसका आंसर। कौन सा क्वेश्चन कर रहे थे हम? 72 हो गया है, नहीं ना, 71 हुआ है, हैं? चलो क्वेश्चन नंबर 72 देखो क्या है। नो ए इज बी, कोई ए बी नहीं है, ये ए है ये बी है। ऑल सी आर बी, ये सी है। अब देखो सी बी के अंदर है तो सी का ए के साथ भी कोई रिश्ता नहीं हो सकता, तो नो सी इज ए बिल्कुल सही है। सम ए आर सी बिल्कुल नहीं, ए और सी में कोई संबंध स्थापित नहीं कर सकते हम, तो only कंक्लूजन 1 फॉलोज, ठीक है, इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। 73, सम रेड आर कार्स, कुछ रेड कार्स हैं, ठीक है। All yellows are cars, yellow को हमने इसके अंदर डाल दिया है, ऑल येलो आर कार्स, ठीक है। येलो का रेड के साथ कोई रिश्ता नहीं है, हम ऐसा ही फिगर बनाएंगे, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, अगर दोनों आ जाए तो आइदर और कर देंगे, कोई एक चीज होगा तो हम काट देंगे। सम कार्स आर रेड बिल्कुल सही है, सम येलो आर रेड बिल्कुल भी गलत, सम कार्स आर येलो ये बिल्कुल सही है। मैंने बोला ना येलो और रेड का गलत है, ये जब तक बोले ना तब तक नहीं करेंगे हम। सम और येलो, सम और नो कर देता तो हम आइदर और कर देते, अदरवाइज काट देंगे। तो both 1 and 3 follows, option number B, 1 and 3।
क्वेश्चन नंबर 74 क्या है? सम बाइक्स कार है, कुछ बाइक कार है, some bikes are cars, some cars are trucks. ठीक है, अब देखो ध्यान रखना, ट्रक और बाइक में कोई रिश्ता नहीं है, तो सम ट्रक आर बाइक काट दो, नो बाइक इज ट्रक इसको भी काट दो। लेकिन मैंने बोला कभी भी सम और नो आ जाए तो एक दूसरे को ये क्या करते हैं, आइदर और लगा देते हैं, आइदर कंक्लूजन वन और conclusion two follows, option number A. अब आपको बहुत प्यार से, अब जब ये जो क्वेश्चन है ना आप एग्जाम में बनाने में ना आपको 30 सेकंड भी नहीं लगेंगे, 30 सेकंड भी नहीं लगेगा। देखो सिंपल आपने क्वेश्चन पढ़ा, ऑल टी आर एम सीधा बना दो, all T R M, no T T is P, no P is M, बिल्कुल गलत। Some M R P, some M R T, बिल्कुल सही। देख रहे हो, देखते ही सही करना है आपको। हमने फिगर बना दिया। अब देखो no P is M, P का एम के साथ कोई रिश्ता नहीं है, ये तो गलत है ना भैया, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अब जैसे ये फिगर है, यहां पे हम पी ऐसे भी बिठा सकते थे, हम पी ऐसे भी बिठा सकते थे, देख रहे हो तीन फिगर बन सकता है पी के लिए। तो इसका आंसर आ जाएगा only conclusion two follows, option number A. Okay, question number 76, all P R Q, सारे पी ना क्यू है, ध्यान रखना, all P R Q, some Q R Z and some Z R T. जब तक बोला ना जाए ना, जबरदस्ती का इनका रिश्ता इनके साथ नहीं बनाना, ध्यान रखना इस चीज का, जबरदस्ती के रिश्ते टिकते नहीं है। सम टी आर पी काट दो, सम पी आर जेड काट दो, नो टी इज जेड, अरे ये तो बिल्कुल काट दो, इसे भी काट दो, ये टी और जेड तो सम तो है ही यार, तो नो कैसे लगा दिया आपने? तो none follows, none, none of the conclusion follows, option number A, 76 का ए आएगा आंसर। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखो क्या है, सम वुड आर चेयर, कुछ वुड जो है ना चेयर है, some wood are chair, some wood are chair, all chairs are mat. अब देखो ये वही वाला फिगर बन गया जिसमें सम सारे सही होते हैं। देखो मैंने पढ़ा नहीं है, सही कर दिया। तीसरा देखो क्या है, ऑल वुड आर मेट, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, ऑल चेयर आर मेट के अलावा सारे ऑल गलत होंगे, तो वन एंड टू फॉलोज। 77 का सी।
फाइनली तीन क्वेश्चन, उसके बाद हमारा एक चैप्टर और कंप्लीट। इसके बाद कौन सा चैप्टर चाहिए बता जरूर देना कमेंट में, वरना फिर रोना मत अगर मैं मिरर इमेज वाला करवा दिया तो। सम लैंड आर हार्ड, देखो कुछ लैंड जो है ना वो हार्ड है। No hard is hot, no hard is hot, ठीक है। अब हॉट का जबरदस्ती लैंड के साथ कोई रिश्ता नहीं बनाना, अलग अलग रहने दो। सम हॉट आर लैंड ना, सम हैंड आर लैंड, ये तो बिल्कुल सही है। Only two follows. Clear? Question number 79, no cycle is handle, कोई साइकिल हैंडल नहीं है। अरे सॉरी, ये क्या कर दिया हम, ऐसा बिल्कुल नहीं करना एग्जाम में। कोई साइकिल हैंडल नहीं है। सम हैंडल आर टायर, ठीक है, टायर, इन दोनों को बिल्कुल मिलाना नहीं है। टायर और साइकिल में कोई रिश्ता नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। सम और नन आ जाए तो आइदर और कर देंगे, जैसे नो टायर इज साइकिल, गलत। Some tyre are handle, some tyre are handle, ये तो सही है ही। Some cycle are handle, some cycle are handle, ये तो बिल्कुल गलत है। सम साइकिल आर हैंडल तो हो ही नहीं सकता ना। तो सिर्फ और सिर्फ option two, only conclusion two follows. Question number 80 क्या है? ऑल टी आर पी, जितने भी टी है वो सब क्या है? पी है, and some P are Q, ठीक है। देखो सारे टी पी है और कुछ पी क्यू है, तो क्यू और टी का कुछ नहीं कह रहा क्वेश्चन, तो हमें नहीं बनाना, मिलाना नहीं जबरदस्ती। अब कंक्लूजन पढ़े, सम क्यू आर पी, कुछ क्यू पी है, देख रहे हो क्यू और पी में ये वाला पार्ट है ना कॉमन, तो ये बिल्कुल सही है। सम पी आर टी, देखो अगर ऑल है तो सम तो होगा ही होगा, तो लास्ट में ऑल फॉलोज या both conclusion follows, both one and two follows. Thank you so much यहां तक बने रहने के लिए, इतनी देर तक मुझे झेलने के लिए। I know video की लेंथ बहुत बड़ी है, और अगर आप यहां तक टिके हो तो यू आर अमोंग कह लो कि टॉप फाइव परसेंट। टॉप फाइव परसेंट मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पांच परसेंट लोग ही पूरा देख पाते हैं, बाकी सब पता है बीच में छोड़ देते हैं, कोई थोड़ा देख के छोड़ देता है, हमें पता होता है ना सब कुछ, क्योंकि यहाँ यूट्यूब हमें सब बताता रहता है कौन कितना देख रहा है। तो अगर आपने यहाँ तक देखा है तो you are among top five percent, okay. और अब उन्हीं पांच परसेंट के बीच कॉम्पिटिशन होता है, ध्यान रखना, उन्हीं पांच परसेंट के बीच में कॉम्पिटिशन है, बाकी सब तो बस सर्व कर रहे हैं, वो तो हमारे सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए है बस। तो अगर यहां तक पहुंचे हो तो नीचे कमेंट करो कैसा लगा वीडियो, और एक एक बढ़िया सा मैसेज लिखो कि सर I did it, मैंने फिनिश कर लिया इसे, मैंने तीन घंटा इसको देख लिया है। अगर आपने अभी तक देखा है ना तो ये मेरी गारंटी है कि आज के बाद ना सिलॉक्स आप कभी गलत नहीं करोगे, अपनी जिंदगी में गलत नहीं करोगे, किसी भी एग्जाम में गलत नहीं कर पाओगे। तो यहीं पे मैं क्लोज करता हूं। अगला चैप्टर कौन सा चाहिए ये जरूर बताना। Thank you so much. Okay, हमारी वीडियो में थोड़ी सी आपको हरी मिर्ची वगैरह कम मिलेगी क्योंकि आई रियली बिलीव कि मैं यहाँ पढ़ाने के लिए आया हूँ और मैं सिर्फ पढ़ा पाता हूँ और कुछ कर नहीं पाता हूँ। तो अगर आपको पसंद आती है तो ऐसे ही प्यार बनाए रखो। Thank you so much. मिलता हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।